Hello everyone, welcome back to my channel. तो कंटिन्यू करते हैं हमारे नवंबर 2022 के करंट अफेयर, और आज जो पोर्शन स्टार्ट करेंगे वो रहेगा एनवायरनमेंट का। देखिए, इससे पहले हमने international relation, security, social issues, polity, ये सारे के सारे टॉपिक कवर कर लिए हैं और ऑलरेडी हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं, तो वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। तो देखिए, आज जो एनवायरनमेंट में जो सबसे पहला हमारा टॉपिक रहेगा ये है कॉप ट्वेंटी सेवन। इसका फुल फॉर्म है हमारा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़, ठीक है। इसकी सत्ताईसवीं मीटिंग हुई थी तो इसी को कॉप ट्वेंटी सेवन बोलते हैं, ठीक है। अब ये याद रख लेना, कॉप ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग कहाँ पे होती है, तो याद रखना ग्लासगो जो है वहाँ पे उसकी मीटिंग हुई थी। और अगर बात करें कॉप ट्वेंटी कॉप ट्वेंटी सेवन की, तो ये हुई थी इजिप्ट में, ठीक है। आप पहले समझ लेते हैं कि कॉन्टेक्स्ट या फिर न्यूज़ में किस कारण था, फिर हम समझेंगे कि आगे कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ या फिर यूएनएफसीसी क्या होता है, कब बना था, ये सारी चीज़ें आगे देखेंगे। देखिए, हाल ही में जो हमारा यूएनएफसीसी है उन्होंने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टी की जो समिट है वो कंडक्ट करी, ठीक है, कहाँ पे, इजिप्ट में, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है याद रखने के लिए, specially for your PCS exam, कि ये जो हमारे कॉप ट्वेंटी सेवन या फिर यूएनएफसीसी की कॉप ट्वेंटी सेवन की मीटिंग कहाँ पे कंडक्ट हुई, तो याद रखना इजिप्ट में हुई, ठीक है। ये पर्टिकुलरली जो जगह है इसका याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पीसीएस अगर आप दे रहे हो तो उसके लिए इंपॉर्टेंट है, बट अगर आप यूपीएससी जैसे एग्जाम दे रहे हैं तो इस इजिप्ट भी याद रखोगे, उससे भी काम चल जाएगा। अब कॉप ट्वेंटी सेवन को पहले डिस्कस करें, उससे पहले ये देख लेते हैं यूएनएफसीसी के बारे में, ठीक है। UNFCCC stands for United Nation Framework Convention on Climate Change, और ये भी याद रखना ये इकलौती फ्रेमवर्क है जो पर्टिकुलरली क्लाइमेट चेंज, सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज से ही डील करती है, ठीक है। और याद रखना कि 1994 में जब ये इसको अडॉप्ट किया गया था, ठीक है, उस टाइम पे ये फर्स्ट समिट थी जो अल्टीमेटली सिर्फ और सिर्फ क्लाइमेट चेंज को डील करने के लिए बनाई गई थी। अगर बात करें इसकी एमरजेंस की, तो याद रखना जो हमारा अर्थ समिट हुआ था 1992 का, उसमें इसको एमर्ज किया गया था और अल्टीमेटली 1994 में इसको फॉर्मली जो है अडॉप्ट कर लिया गया, ठीक है, या फिर मैं बोलूँ कंट्रीज जो है इसके मेंबर कंट्रीज बनना स्टार्ट हो गए, ठीक है। याद रखना मैंने ऑलरेडी बता चुका हूँ कि ये एक ऐसी ट्रीटी थी या फिर ग्लोबल ट्रीटी थी जो पर्टिकुलरली क्लाइमेट चेंज है उसको एड्रेस करने के लिए बनाई गई थी, ठीक है। अगर बात करें कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की या फिर कॉप ट्वेंटी के या फिर जो कॉप्स की मीटिंग होती है उसके बारे में, ठीक है। सबसे पहला है COP is a supreme decision making body of the UNFCCC, ठीक है। तो जो यूएनएफसीसी है उसमें जो supreme decision making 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 body है वो हमारा कॉप है, ठीक है। याद रखना स्टेट पार्टीज गैदर एनुअली, ठीक है। एनुअली स्टैंड मतलब क्या है कि एक साल में एक बार इसकी मीटिंग होती है, उसका होता है एनुअली। और अगर बात करें बाइनली, ठीक है, तो बाइनली मतलब होता है कि एक साल में जिसकी मीटिंग दो बार हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल एक साल में जिसकी जो दो बार मीटिंग होती है उसको कहते हैं बाइनली, ठीक है, बाइनल समिट, ठीक है, क्लियर। चलिए, और इसका काम यही होता है, मेन फोकस इनका यही होता है कि क्लाइमेट को कैसे हम मिटिगेट कर सकते हैं, adaptation goal, climate finance, international carbon market, तो ये सारे के सारे इसका मेजर मेजर काम होते हैं, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं कॉप ट्वेंटी सेवन के बारे में। सबसे पहला, it aims to build a previous success including Glasgow pact of COP twenty six. मैंने अभी बताया था कि जो प्रीवियसली हमने चीज़ें रखा था, ठीक है, और ज़्यादा इसको जो है एनहांस करने के लिए या फिर एफिशिएंसी आ सके इसमें, तो जो कॉप ट्वेंटी सिक्स थी उसी को आगे बढ़ाते हुए जो समिट है ये लाई गई थी, ठीक है, क्लियर। चलिए Twenty six session of the COP held in 2021 at Glasgow. मैंने अभी बताया था कि 2021 की जो समिट थी ग्लासगो में हुई थी। और देखिए याद रखने वाला पॉइंट यहाँ पे ये है कि जो 2021 की समिट हुई थी वहाँ पे ना बहुत सारी मेंबर कंट्रीज़ या फिर जो जिन्होंने गैस यूएनएफसीसी को ज्वाइन कर रखा है उन मेंबर कंट्रीज़ ने कुछ अडेप्टेशन के टारगेट्स रखे थे। फॉर एग्जाम्पल इंडिया ने भी जो है कार्बन सेकेस्ट्रेशन का टारगेट रखा था कि हम जितना कार्बन जो है एमिट करेंगे या फिर नेट जीरो बनने के हमने टारगेट रखा था for the year of 2017। ठीक है, तो याद रखना it is very very important, make sure to remember this, this can be asked in your examination. ठीक है, सो बी प्रिपेयर्ड। ठीक है, ऐसे क्वेश्चन को डील करने के लिए जो है आपको प्रिपेयर रहना पड़ता है कि जो हमारा इंडिया है उन्होंने कितने टाइम के लिए टारगेट रखा है, या फिर हमने देखिए जो टारगेट है हमारा, वैसे तो हमने 2030 तक जो हमारे एसडीजी गोल गोल वगैरह हैं वो 2030 के लिए हैं, बट हमने नेट ज़ीरो जो एमिशन है वो हमने उसके लिए टारगेट रखा है 2070। इसका कारण क्या है वो मैं आगे समझाऊंगा, बस अभी के लिए ये समझ लो कि जो कंट्रीज जो कॉप ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग हुई थी 2021 में, उस टाइम पे जो कंट्रीज़ हैं उन्होंने कार्बन को फेज़ आउट करने के लिए या फिर जो अनबेटेबल कोल है उसको फेज़ आउट करने के लिए कुछ टारगेट रखे थे कि भैया हम जो है इतने टाइम में अपने जो हमारा कार्बन एमिशन होता है उसको फेज़ आउट कर देंगे। ठीक है, और हम कम्प्लीटली जो है रिन्यूएबल एनर्जी पे जो है रिलाई करेंगे। अगर बात करें चाइना की, तो मुझे क्या आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि चाइना ने कितना टाइम दिया था कि वो जो है नेट ज़ीरो बन जाएंगे, मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। ठीक है, चलो आप क्या बताओगे, मैं ही बता देता हूँ 2050। ठीक है, चाइना ने जो है 2050 रखा था टारगेट और हमने जो है 2070 रखा था, 20 साल थोड़ा आगे, क्योंकि इसका कारण क्या है, इसके लिए एक अलग कॉन्सेप्ट है जो मैं आगे समझाऊंगा, अभी मैं बताना नहीं चाह रहा क्योंकि वो नीचे कॉन्सेप्ट आएगा ही, वहाँ पर मैं अच्छे से आपको समझाऊंगा। ठीक है, seventy session of the COP serving the meeting of parties to Kyoto protocol. ठीक है, जो हमारा सेवेंटी सेशन होते हैं हुआ था, ठीक है, यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल जो है या फिर मैं बोलूँ पेरिस एग्रीमेंट जो है इसका सी एम ए जो है फोर निकल के आया था। और अगर बात करें क्योटो प्रोटोकॉल का तो सी एम पी सेवनटीन। ठीक है, तो और याद रखना and the fourth session of COP serving as the meeting of the parties of the Paris agreement. ठीक है, तो याद रखना जो फोर्थ समिट हुई थी यहीं पे जो है पेरिस एग्रीमेंट जिसको सी एम ए फोर कहा जाता है। ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि जो कॉप ट्वेंटी सेवन थी, ठीक है, उसके मेजर आउटकम क्या निकले। ठीक है, अगर आपसे एग्जाम में पूछेगा भी तो यही चीज़ पूछेगा, चाहे वो प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो। ठीक है, यही चीज़ आपसे पूछी जाएगी कि बताइए जो कॉप ट्वेंटी सेवन थी, ठीक है, अभी इसके मेजर आउटकम क्या निकले। ठीक है, सबसे पहले बात करेंगे कि एरिया ऑफ डिस्कशन क्या रहा, ठीक है, और कौन कौन से डिसीजन या फिर डेवलपमेंट हुए। ठीक है, ये याद रखने वाला इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ठीक है, तो ये मैं आपको बोलूँगा ये नोटेबल पॉइंट है, अगर आपको अच्छा लगे तो ये जो पॉइंट है आप नोट कर सकते हो और डायरेक्टली आप एग्जाम में कोट भी कर सकते हो। ये these points are also quotable. ठीक है, तो ये आप डायरेक्टली लिख के कोट भी कर सकते हो। ठीक है, फिर बात करेंगे, ठीक है, target of set by Egyptian presidency. ठीक है, तो ये बाद में बात करेंगे, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, हमारे लिए पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन। ठीक है, सबसे पहला है क्लाइमेट टारगेट की बात करें। Countries have been requesting to visit and strengthen their 2030 climate target by the end of 2023 necessary to align with the Paris Agreement. ठीक है, कहने का मतलब ये है कि जो मेंबर कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उन्होंने जो है, जो भी मेंबर कंट्रीज़ है यूएनएफसीसीसी की, उनको रिक्वेस्ट किया गया कि भैया आप जितने भी आपने 2030 तक के टारगेट रखें उनको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करो, ठीक है, या फिर रिविजिट करो दोबारा जो भी आपने टारगेट रखे हैं। और ये जो रिपोर्ट है आपको by the year of 2023 से सबमिट करनी है, ठीक है, और आपको जो टारगेट है जितना आपने पहले रख रखा था, ठीक है, और ज़्यादा बढ़ा के आपको जो है टारगेट रखना है, ताकि देखिए जब हमारे पास गोल बड़े होते हैं ना तो हमको चीज़ें अचीव करने में और ज़्यादा अच्छा लगता है। या फिर देखिए अब एग्जांपल बताता हूँ, अच्छे से एग्जांपल दूंगा तो अब आपको अच्छे समझ आएगा। फॉर एग्जाम्पल आप ये है, कोई एक इंडिविजुअल है ए नाम का, ठीक है, अब मैं बचपन से बता रहा हूँ कि इसको छोटी चीज़ें सीखने के लिए या फिर छोटी चीज़ें कम चीज़ें सीखने के लिए, बट यहाँ पे बी इंडिविजुअल है, ये बड़े सपने देखता है, ठीक है, बड़े टारगेट रखता है, तो ये जो बी इंसान है उसके लिए काम भी करेगा, ठीक है, और जो ए अचीवमेंट है, ए का अचीवमेंट है या फिर बी का अचीवमेंट है, ठीक है, तो बी का अचीवमेंट कंपैरेटिवली ए से ज़्यादा हुआ क्योंकि उसके बड़े एस्पायरेशन थे, गोल ज़्यादा बड़े थे और उसके लिए उसने काम भी किया। तो कहने का मतलब यही है कि जब हम बड़े टारगेट रखते हैं, ठीक है, या फिर जो हमारे टारगेट्स हैं उनको स्ट्रेंथन करते हैं, तो हम उसके लिए काम भी करेंगे, ठीक है। पर्टिकुलरली हम का मतलब है ये कंट्रीज़, ठीक है, तो जब कंट्रीज़ बड़े टारगेट रखेंगी तो उसके लिए अचीव करने के लिए टारगेट भी रखेंगे और अल्टीमेटली उसके लिए वर्क भी करेंगी, ठीक है, तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो एमिशन है वो कम हो पाएगा, ठीक है। I hope जो क्लाइमेट टारगेट है ये आपको समझ आया होगा। अब बात करते हैं मिटिगेशन की। देखिए मिटिगेशन कहने का मतलब ये है कि मैं आपको पहले ही बता देता हूँ मिटिगेशन मतलब क्या होता है। देखिए जैसे एग्जांपल डिजास्टर है, ठीक है, डिजास्टर को कई बार हम जो है फॉर एग्जांपल बहुत सारे डिजास्टर हैं, अर्थक्वेक हो गया, फ्लड हो गया, ठीक है, या फिर वोल्केनिक इरप्शन हो गया, बहुत सारे डिजास्टर हैं, आपने, आपने डिजास्टर मैनेजमेंट में पढ़ा होगा, ठीक है, बहुत सारे डिजास्टर हैं। तो हम लोग करते क्या है कि इंस्टेड ऑफ मिटी फोकसिंग ऑन मिटिगेशन हम लोग जो है रिहेबिलिटेशन या फिर दूसरी चीज़ों पे फोकस करते रहते हैं। बट अगर पहले ही उसको मिटिगेट कर दिया जाए, फॉर एग्जाम्पल अर्थक्वेक है, ठीक है, अगर हम पहले से उसको मिटिगेट करने की जो है कुछ प्लानिंग वगैरह बना लें, जैसे एग्जाम्पल घर इस तरीके से बनाएं कि अर्थक्वेक आएगा भी तो भी उसको जो है फेस कर ले, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हमने पहले मिटिगेशन प्लान बना लिया तो बाद में जो लॉसेस हैं बहुत ज़्यादा कम फेस करने पड़ते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि क्लाइमेट एरिया में या फिर क्लाइमेट चेंजेस एरिया में हमको मिटिगेशन प्रोग्राम लेके आने पड़ेंगे, ताकि जो क्लाइमेट चेंज से जो हमको प्रभाव देखने मिलता है सोसाइटी में स्पेशली, ठीक है, उसको मिटिगेट किया जा सके। या फिर अभी देखिए क्लाइमेट चेंज से बहुत सारे डिजास्टर हमको देखने मिलता है, ड्रॉट आता है, ठीक है, बहुत जगह फ्लड वगैरह, फ्लडिंग वगैरह भी होता है, ठीक है, सॉइल इरोजन बहुत रैपिडली इंक्रीज़ हो रहा है, जो हमारे डेजर्टिफिकेशन है ये भी बहुत रैपिडली इंक्रीज़ हो रहा है। तो कहने का मतलब ये है कि हमको मिटिगेशन प्रोग्राम में फोकस करना पड़ेगा, ताकि जो हमने एम्बिशन सोच रखा है, ठीक है, अगर हमको हम कैसे बन पाएंगे, देखिए नेट ज़ीरो हमने टारगेट रख लिया, अगर हम कोई काम ही नहीं करेंगे तो कैसे बन पाएंगे नेट ज़ीरो जो है हमने टारगेट रख रखा है। तो कहने का मतलब यही है कि जो हमारे मिटिगेशन प्रोग्राम है उनको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, या फिर डिटेल जो है हमको फ्रेमवर्क लेके आना पड़ेगा to mitigate the effect of climate change, ठीक है, ताकि हम जल्दी से जल्दी जो हमने एम्बिशन रख रखा है वो अचीव कर सकें।
अगला हमारा एडेप्टेशन, ठीक है। एडेप्टेशन को समझने से पहले मैं आपके लिए डेफिनेशन पढ़ता हूँ, फिर मैं आपको ईजी लैंग्वेज में समझाऊंगा कि एडेप्टेशन होता क्या है या फिर एडेप्टेशन कैसे हम कर रहे हैं, ठीक है, इस कॉप ट्वेंटी सेवन की मीटिंग के थ्रू, ठीक है। Development a framework for a global goal on adaptation, मतलब कहने का मतलब ये है कि जो कॉप ट्वेंटी सेवन की मीटिंग थी इसमें एक फ्रेमवर्क बनाया गया कि जो कि ग्लोबल गोल जो है एडेप्टेशन पे फोकस करेगा, ठीक है, या फिर एक फ्रेमवर्क बनाएगा जिससे पूरा कंट्रीज जो मेंबर कंट्रीज है यूएनएफसीसी के, ठीक है, वो एक फ्रेमवर्क के थ्रू आगे बढ़ेंगे टू फोकसिंग ऑन एडेप्टेशन, ठीक है, क्लियर। चलिए now pledge, pledge समझते हो? प्लेज मतलब होता है कसम खाना या फिर जो वादा करना, ठीक है। New pledge totalling more than 230 million more than were made to adopt the fund, adaptation fund, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि जो नई प्लेज बनाई गई या फिर नया जो है जो सेटअप बनाया गया जिसके थ्रू ये बोला गया मेंबर कंट्रीज़ को कि हम 230 मिलियन से भी ज़्यादा जो है फंड जमा करेंगे फॉर अडेप्टेशन फंड, ठीक है। अब अडेप्टेशन फंड क्या होता है वो हम आगे देखेंगे, बस अभी के लिए ये समझ लेना कि हमने दो, 230 मिलियन जो है फंड जो है एलोकेट करने की बात करी है, ठीक है, किसके लिए, अडेप्टेशन फंड। फाइनेंस की बात करें, शार्म, शार्म एल शेख, ठीक है, मैंने बताया था ना ये जगह है इजिप्ट में, ठीक है। Dialogue launch article 2.1 clause C Paris agreement says financing flow should be align with the global temperature target. तो कहने का मतलब यह है कि जो इन्होंने बोला था कि ये जो हमारा ये जो आर्टिकल है ये बोलता है कि जो फाइनेंशियल फ्लो है, ठीक है, ये जो हमारे टेम्परेचर टारगेट्स है उसके साथ अलाइन होना चाहिए। लॉसेस एंड डैमेज की बात करें, देखिए new funding agreement established on assisting developing countries that particularly vulnerable to adverse effect on climate change. कहने का मतलब यह है कि लॉस एंड डैमेज में जो हमारे मार्जिनलाइज सेक्शन होते हैं सोसाइटी की या फिर वुलनरेबल सेक्शन होते हैं या फिर सोसाइटी में, तो उन पे फोकस करने की ज़्यादा ज़रूरत है क्योंकि वहीं सबसे ज़्यादा लॉसेस एंड डैमेज होता है। फॉर एग्जाम्पल अब देखिए क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट होते हैं ना, हम गरीब लोगों को ज़्यादा फेस करने पड़ते हैं। फॉर एग्जाम्पल देखो, अब जैसे मान लो ड्रॉट है, ठीक है, सूखा पड़ गया कहीं पे, तो अमीर लोग तो जो है वाटर खरीद लेंगे, बट जो सोच के देखिए जो गरीब लोग हैं वो कैसे अफोर्ड करेंगे वाटर को, ठीक है। इसका एक परफेक्ट एग्जांपल बताऊं, देखिए महाराष्ट्र में ना एक विलेज है, अगर आप वाटर वाइफ करके गूगल करेंगे ना तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। महाराष्ट्र में एक विलेज है, वहाँ पे लोग मल्टीपल मैरिज करते हैं, बहुत सारी मैरिज करते हैं ताकि उनकी जो बीवियाँ हैं घर में पानी भर के लेके आ सकें। अगर आप गूगल करोगे ना तो आपको मिल जाएगा, ये महाराष्ट्र की केस स्टडी है ये, ठीक है, सच में की केस स्टडी है, मैं ये फ-, छोड़ नहीं रहा, ठीक है। अगर आप गूगल करेंगे तो आपको मिल जाएगा वाटर वाइफ, अगर गूगल करेंगे तो वहीं आपको बहुत सारे आर्टिकल मिल जाएंगे वाटर वाइफ के, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि आज के टाइम पे जो क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट है ना, हमें इतने सारे देखने के लिए मिलते हैं, पर्टिकुलरली वुलनरेबल सेक्शन या फिर मैं बोलूँ पुअर सेक्शन, जो हमारे गरीब सेक्शन है, उन पे ज़्यादा फेस करना पड़ता है ये क्लाइमेट चेंज के प्रभाव, ठीक है। तो वाटर वाइफ जो है एक परफेक्ट एग्जाम्पल है क्लाइमेट चेंज के प्रभाव को अंडरस्टैंड करने के लिए, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा institutional agreement made for the operationalisation of Stingo network. The host of the secretariat of network will be selected by the year of two thousand and twenty, twenty three, sorry, ठीक है।
अगला है हमारा एनर्जी सेक्टर में हमने क्या किया है या फिर क्या टारगेट रखा है, ठीक है। Parties called upon the transition toward low emission energy system. मतलब कहने का मतलब ये है कि एनर्जी जो प्रोड्यूस करते हैं, फॉर एग्जांपल इलेक्ट्रिक एनर्जी या फिर इलेक्ट्रिसिटी जो हम प्रोड्यूस करते हैं, बहुत सारी जो हमारे यहाँ पे इंडिया में आपको पता होगा कि हम जो है एनर्जी कंज्यूम करते हैं वो कोल से आती है, कोल को बर्न करने से। तो कहने का मतलब ये है कि हम जो है हमने नई प्लेज रखी या फिर नए एग्रीमेंट रखे हैं जिसके थ्रू हमने वादा किया है कि हम ऐसे जो है एनर्जी के सोर्स यूज़ करेंगे जिससे कम से कम एनर्जी लो एमिशन वगैरह हो, ठीक है। अब देखिए जब एमिशन कम होगा तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम होगा, ठीक है। जब ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम होगा तो क्लाइमेट चेंज जैसे फिनोमेना हमको देखने के लिए दे, देखने के लिए ही नहीं मिलेंगे। तो कहने का मतलब यह है कि जितना हम सस्टेनेबल जो हमारी एनर्जी है उस पर फोकस करेंगे उतना ही हमारा जो कार्बन, कार्बन एमिशन है हमारे एनवायरनमेंट से फेज आउट होगा, ठीक है। अगला हमारा फाइनेंशियल सिस्टम रिफॉर्म की बात करें तो multilateral development bank, institutional, uh, institute, international financial institute have been encouraged to reform the operational model. तो ये हमने जो है फाइनेंशियल सिस्टम में भी रिफॉर्म लेके आए हैं। अगर जस्ट ट्रांजिशन की बात करें, अब work programme on just transition was launch including high level minister round table, ठीक है। तो ये जो है हमने हाई मिनिस्टर राउंड टेबल वगैरह रखी है जिसके कारण जो हमारा जस्ट ट्रांजिशन है वो हो सके, ठीक है, क्लियर। एग्रीकल्चर की बात करें तो Caribbean joint, uh, work for the agriculture was given 4 years lease to establish the 4 year Sharm el Sheikh joint work implementation on climate action. तो कहने का मतलब यह है कि इनको 4 साल जो है लीज के लिए दिए गए हैं for the Caribbean joint work for agriculture, जिसको एक्रोनियम है के जे डब्ल्यू ए, ठीक है। अब बात करें टेक्नोलॉजी ट्रांसफर एंड डेवलपमेंट की, the first joint programme for the technological, uh, Technology Executive Committee and the Climate Technology Center and Network set up in the year of 2023 से लेकर 27। याद रखना ये जो हमारा, ये जो हमारा मैकेनिज्म है या फिर टेक्नो-, क्लाइमेट टेक्नोलॉजी सेंटर नेटवर्क, ठीक है, ये 2023 से लेकर 2070 के लिए जो है स्टैब्लिश किया जाएगा, जो स्पेसिफिकली जो टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफ़र या फिर डेवलपमेंट जो है इंश्योर कर पाएगा in the climate area sector, ठीक है, क्लियर। अगर अदर की बात करें तो हम जो है बहुत सारी चीज़ पे हमने डिसीजन लिए, for example food, river, nature based solutions, tipping point, right healthy environment, तो ये सारे के सारे डिसीजन भी लिए गए, ठीक है, 2023, 2022 की कॉप 27 मीटिंग में, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि हमारे यहाँ पे इश्यूज़ क्या-क्या रिमेन रहते हैं, ठीक है। हमने इतने सारे एफर्ट चला दिए या फिर इतने सारे इनिशिएटिव हमने लिए, बट स्टिल हमारे यहाँ पे इश्यूज़ क्या रहते हैं, ठीक है। सबसे पहला है no commitment were made to phase out the fossil fuel. देखिए हमने अब मैंने अब को अभी बताया कि हम मिटिगेशन पे फोकस करते हैं, अडेप्टेशन पे फोकस करते हैं, बट हम ये कभी भी कमिटमेंट नहीं बनाते कि हम जो है कम्प्लीटली फेज आउट कर देंगे फॉसिल फ्यूल को। अब देखिए ये इशू कह लीजिए, बट एक जो है ये हमारे यहाँ पे कंसर्न भी है। अब सोच के देखिए हमारे यहाँ पे ज़्यादातर जो पूरे वर्ल्ड में अगर मैं बताऊँ तो 60 से 70 परसेंट जो एनर्जी होती है ना वो फॉसिल फ्यूल से होती है। अब सोच के देखिए, अगर मान लीजिए आप डायरेक्टली बोल दोगे कि हमको नॉन फॉसिल फ्यूल पे जंप करना है या फिर रिन्यूएबल सोर्स पे जंप करना है, तो हमारे पास ऑल्टरनेट अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अगर मान लो मैं आपको बोलूँ कि हम कोल कंप्लीटली बंद कर दें तो हमारे यहाँ पे तो एनर्जी ठप पड़ जाएगी। तो कहने का मतलब ये है कि हमको पहले ऑल्टरनेट डेवलप करना है, तभी हम जो है फॉसिल फ्यूल को या फिर मैं बोलूँ जो हमारा कार्बन एमिशन वाले जैसे कोल वगैरह है, इनको फेज़ आउट कर पाएंगे। अगर मान लीजिए आपके पास ऑल्टरनेट ही नहीं है और आप डायरेक्टली कोल वगैरह को फेज़ आउट करने की बात करोगे तो हो सकता है कि आपके यहाँ पे जो ट्रांजिशन जो एनर्जी वगैरह है उसकी स्कारसिटी बढ़ जाए, ठीक है। तो कहने का मतलब यही है कि जब हम कमिटमेंट रखते हैं, ठीक है, कोई चीज़, तो हमारे पास ऑल्टरनेट होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर अगला हमारा कि हमारे यहाँ पे जो मिटिगेशन टारगेट है ये बहुत ज़्यादा स्ट्रिंजेंट नहीं है, ठीक है। अब सोच के देखिए, जब आपके पास टारगेट स्ट्रिंजेंट नहीं होते ना तो आप ज़्यादा जो है उसके लिए काम करते नहीं हो, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके टारगेट बहुत ज़्यादा स्ट्रिंजेंट है तो उसके लिए आप काम भी करोगे, ठीक है। जब आप काम करोगे तो अल्टीमेटली जो आपने टारगेट रखा है वो अचीव भी होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि हमारे यहाँ पे जो टारगेट होते हैं मिटिगेशन टारगेट्स, उनको और ज़्यादा स्ट्रिंजेंट करना पड़ेगा if we actually want to phase out the fossil fuel, ठीक है। क्लाइमेट फाइनेंस से रिलेटेड इशू की बात करें तो क्लाइमेट फाइनेंस इनएडिक्वेट रहता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल यहाँ पे दिया गया है कि 2030 तक के लिए हमको जो है 4 ट्रिलियन चाहिए, बट अभी तक जो है हमने इतना एम जो हमने जो कहते नहीं है इन्वेस्टमेंट वगैरह कर नहीं पाया। अगर बात करें 2050 तक को हमको 4 से 6 ट्रिलियन के डॉलर की जो है चाहिए होगा पैसा, तो इतना पैसा है कहाँ पे, ठीक है। ना ही कंट्री ज़्यादा स्पेंड करती हैं क्लाइमेट वगैरह पे। तो कहने का मतलब यह है कि फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट वगैरह रहता ही रहता है। फिर अगला हमारा lack of clarity on loss and damage funding. कहने का मतलब यह है कि जो loss and fund damage funding loss and damage funding होता है, ठीक है, उस फंड में जो है क्लैरिटी नहीं है, ठीक है, कितना फ्लो हो रहा है मनी का, कितना पैसा आ रहा है, कितना पैसा जा रहा है, तो ये जो है क्लैरिटी नहीं होता, जिसके कारण जो है कभी भी फाइनेंशियल इश्यूज बना ही रहता है हमारे यहाँ पे क्लाइमेट से रिलेटेड, क्लाइमेट से रिलेटेड, ठीक है। Large gap between current flow and developing nation need. कहने का मतलब ये है कि देखिए जब डेवलपिंग कंट्रीज़ है, जैसे यूएस कंट्रीज़ है, यूएसए हो गया, चाइना हो गया, ये डेवलप कंट्रीज़ हैं, इन्होंने तो अपने आप को तो डेवलप कर लिया, बट इंडिया जैसी कंट्रीज़ का जो कंट्रीज़ का क्या, जो अभी भी डेवलपिंग डेवलपिंग कैटेगरीज में आती हैं। तो कहने का मतलब ये है, देखिए इसको बड़े ध्यान से समझना, जैसे डेवलप कंट्रीज़ लाइक यूएसए हैं, ठीक है, इन्होंने अपने आप को तो डेवलप कर लिया, बट उनका क्या, जैसे इंडिया लाइक कंट्रीज़, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि इंडिया जैसी कंट्रीज़ अभी भी डेवलपिंग स्टेज पे हैं, तो इनको और ज़्यादा टाइम और ज़्यादा रिसोर्स चाहिए उनकी आपको डेवलप करने के लिए, जैसे यूएसए, चाइना, इन सब ने अपनी कंट्रीज़ को कर लिया, ठीक है। अगला जो हमारा पॉइंट है, ठीक है, एक सेकेंड रुक जाइए, हाँ ठीक है, unfulfilled pledge of the develop countries to adaptation fund. कहने का मतलब यह है कि जो हमारी जो प्लेज बनाई थी कंट्रीज़ ने, या फिर मैं बोलूँ डेवलप कंट्रीज़ ने, उन्होंने अपनी प्लेज को कायम नहीं रखा, जिसके कारण जो अडेप्टेशन फंड है इसमें कमी आ जाती है। अब देखिए पैसे की कमी तभी होती है जब डेवलप कंट्री जो पहले से बहुत ज़्यादा डेवलप है, जैसे यूएसए हो गया, चाइना हो गया, ये अपनी प्लेज को कंटिन्यू नहीं रखते, जिसके कारण होता है क्या है कि जो अडेप्टेशन फंड है उसमें हर बार फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट बन जाता है। फिर अगला हमारा कि जो क्लाइमेट फाइनेंस है इसकी डेफिनेशन क्लियर नहीं है, जिसके कारण एक मेजर इशू बनता है हमारे क्लाइमेट चेंज को डील करने के लिए, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो क्लाइमेट फाइनेंस है इसकी डेफिनेशन को हमको और ज़्यादा क्लियर बनाना पड़ेगा। फिर अगला हमारा full rule of procedure for article 6.2 remains unresolved. कहने का मतलब ये है कि जो आर्टिकल 6.2 है इसका प्रोसीजर अब भी, भी जो है अनरिजॉल्व है, जिसके कारण जो है हम अच्छे से क्लाइमेट चेंज को डील नहीं कर पा रहे हैं। अगला हमारा loose provision of the confidentiality and the potential double claiming of certain types of carbon unit also remaining concern, ठीक है। फिर अगला हमारा जो मेजर चैलेंज है वो है green washing, growing tendency among the firm and the government to mark all kind of activities as something that would be would lead to emission reduction. मतलब कहने का मतलब ये है कि एक ऐसी एक्टिविटीज़ या फिर ऐसी गवर्नमेंट या फिर फर्म्स की टेंडेंसी होती है कि ऐसे मेजर या फिर ऐसे एक्शन लो जो कार्बन एमिशन को जो है रिडक्शन लेके आए और avoidance of emission based on misleading information. कई बार होता है क्या है कि इसको जो कंट्रीज़ होती है ये मिस इन्फॉर्मेशन वगैरह दे देती हैं कि हमने इतना कर लिया, बट एक्चुअली ग्राउंड लेवल पे कुछ होता नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि मिसलीडिंग इन्फॉर्मेशन कई बार कंट्रीज़ के द्वारा दी जाती है। फिर अगला हमारा fossil fuel lobbying, report by NGO corporate accountability, corporate Europe observatory, global witness release during summit of sub summit found that 633 fossil fuel lobbyists have registered for the COP 26 increase from to 25% in COP 26। कहने का मतलब ये है कि जो फ्यूल लॉबिंग है इसमें भी हमको इंक्रीज़ देखने मिला है। अगर पिछले एक साल में देखें तो हमको 25% का इंक्रीज़ देखने मिला है। अब देखिए ये जो जितने भी हमारे इश्यूज़ हैं या फिर चैलेंजेस हैं इनको डील कैसे किया जा सकता है। देखिए सबसे पहला हमारा जो मतलब वे फॉरवर्ड होना चाहिए, ये हमको मिटिगेशन टारगेट को ना और ज़्यादा एनहांस करना चाहिए। फॉर एग्जांपल जो हमने टारगेट रखे थे 2030 तक, इनको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना चाहिए, रिविजिट करना चाहिए, जिसके कारण जो मिटिगेशन टारगेट है ये और ज़्यादा स्ट्रेंथन हो सके, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो मिटिगेशन टारगेट्स हैं उनको और ज़्यादा अगर हम स्ट्रेंथन करेंगे तो जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड इशूज़ हैं उनको हम अच्छे से डील कर पाएंगे। फिर अगला हमारा स्केलिंग क्लाइमेट फाइनेंस, तो हमारा जो क्लाइमेट फाइनेंस है उसको स्केल अप करना पड़ेगा, उसको और ज़्यादा बिल्ड करना पड़ेगा ताकि जो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो फंड इशू आते हैं वो ना आए। फिर अगला हमारा promote just and energy transition partnership, जिसको जेट पी बोलते हैं। These are poised to play and expand the role of financing in the energy transition for emerging economy. फिर अगला हमारा establishing clear source and commitment for funding and loss and damage. कहने का मतलब ये है कि जो लॉस एंड डैमेज है, ठीक है, उसके लिए जो हमको क्लियर सोर्स चाहिए होगा, ठीक है, कि जैसे एग्जांपल जो पैसा वगैरह है उसके लिए अगर हम पहले से ही प्लेज बना लेंगे कि ये कंट्रीज़ इतना पैसा देंगी और अल्टीमेटली वो अपनी प्लेज को फॉलो भी करें, तो हो सकता है कि जो फंड वगैरह से रिलेटेड या फिर जो हमको इमरजेंसी में जो पैसे की ज़रूरत पड़ती है वो ना हो और अल्टीमेटली जो हमारे वुलनरेबल सेक्शन है सोसाइटी के उनको हम मदद भी कर पाएँ, ठीक है।
अगला हमारा adopting clear definition of climate finance. कहने का मतलब यही है कि मैंने अभी बताया था इशू में कि हमारे पास क्लाइम-, क्लाइमेट फाइनेंस की क्लियर डेफिनेशन नहीं है, तो हमको जो है क्लियर डेफिनेशन चाहिए होगी ताकि जो हम चीज़ें हैं उनको अच्छे से टैकल कर पाएँ। फिर अगला हमारा कि जो फाइनेंशियल गैप है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ और डेवलप कंट्रीज़ जो है दोनों मिलके बर्डन कर, मतलब बर्डन फेस करें। फॉर एग्जांपल ऐसा नहीं हो कि डेवलप कंट्रीज जैसे यूएसए, चाइना ये कुछ पैसा दे ही ना और डेवलप कंट्रीज जो है इसका बर्डन फेस करें, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा सेटिंग स्टैंडर्ड और to qualify, to quantify and measure emission reduction. कहने का मतलब ये है कि हमने कितना जो एमिशन है वो रिड्यूस कर लिया, इसके लिए हमको क्वांटिफाइबल डेटा भी चाहिए होगा, ठीक है। कुछ ऐसे स्टैंडर्ड्स या फिर प्रिंसिपल भी होंगे जिनके थ्रू हम एनालाइज करेंगे कि भैया हमने कितना एमिशन कम कर लिया है, कितना हमको और ज़्यादा ज़रूरत है। अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा यह है break through agenda set priorities, ठीक है। सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंडिया इसका मेंबर है, और अगर बात करें ऑब्जेक्टिव की तो सबसे पहला है speed up decarbonisation under five key sector. सबसे पहला पावर सेक्टर में हमको जो है डीकार्बनाइजेशन पे फोकस करना है, रोड सेक्टर में स्टील, हाइड्रोजन और एग्रीकल्चर। तो ये मेजर प्रायर जो है हमारे इनके जो की एरियाज रहते हैं जहाँ पे ये डीकार्बनाइजेशन पे फोकस करते हैं, ठीक है। अगर बात करें this priority action being supported by the various initiative, जैसे एग्जांपल फर्स्ट मूवर कोलिशन, ठीक है, launch at the COP twenty six. फिर अगला हमारा क्लाइमेट इन्वेस्टमेंट फंड, फिर अगला हमारा emission sorry mission possible partnership and alliance leading to the climate organisation, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो ऑर्गेनाइजेशन है, ये जो इंस्टीट्यूशन है, इसके साथ इनके जो प्रायोरिटी एक्शन है उनको सपोर्ट करती है। तो I hope this point is clear, ठीक है। अब मूव करते हैं हमारा next topic, that is India and COP twenty seven. सबसे पहले समझेंगे कि न्यूज़ में किस कारण था। India has submitted its long term low emission development strategy, ठीक है। तो अभी हाल ही में जब कॉप ट्वेंटी सेवन की मीटिंग हुई थी तो यूएनएफसीसी की मीटिंग में जो इंडिया ने long term emission low emission development strategy जो है पूरे वर्ल्ड के सामने रखी। अब बात कर लेते हैं long term level low level low emission development strategy होता क्या है या फिर इसके कौन कौन से इंडिया की अप्रोच रहती है। देखिए सबसे पहला जो इंडिया की अप्रोच रहती है इसको लेके, India need to build climate resilient, ठीक है। इंडिया को क्या बनना है, क्लाइमेट रेजिलिएंट बनना है। India is committed to pursue low carbon strategy for the developing and actively pursuing them for the national circumstances, ठीक है। फिर अगला हमारा India has a significant energy need for development. Obvious सी बात है, ये हर कंट्रीज़ के लिए ये जो है ये वाला पॉइंट वैलिड होगा क्योंकि हर कंट्री को एनर्जी की ज़रूरत है, ठीक है। अगला हमारा India's historical contribution to the cumulative global green house gas emission being miss minuscule, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि चार पैरामीटर हैं या फिर इंडिया की ये चार अप्रोच रहती हैं लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी को इन, इन मतलब जो है अपने इनिशिएटिव देने के लिए या फिर जो लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी है उनकी उसको फॉलो करने के लिए, ठीक है, क्लियर। अब बात कर लेते हैं इंडिया की long term low emission development strategy जिसको एल टी लेट्स कहते हैं, ठीक है।
L T lets lay out the step to achieve net zero emission by the year of 2070। मैंने अभी बताया था कुछ देर पहले कि इंडिया ने जो टारगेट रखा है वो 2070 का रखा है। क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि चाइना ने कब का रखा है? मैंने अभी बताया था आपको थोड़ी देर पहले, ठीक है। Rest on की सेवन की transition to the low carbon development pathway, ठीक है। Parties to the U N F C C agree to formulate and cumulative long term green house gas emission developing strategies, जिसको एल टी लेट्स बोलते हैं, अंडर आर्टिकल 4.19 ऑफ द पेरिस एग्रीमेंट, ठीक है। L T lets are formulated mindful of article 2, taking account the common but differentiated responsibility and respective capabilities. जो मैं बता रहा था ना कि आपको मैं एक पॉइंट नीचे बताऊंगा, ठीक है। मैंने अभी जो ऊपर बोला था कि ये जो है कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो मैं कह रहा था आपको नीचे समझाऊंगा, वो मैं अभी समझाता हूँ। देखिए यूएसए है यहाँ पे मान लीजिए, ठीक है, और यहाँ पे है इंडिया, ठीक है। अब इंडिया और यूएसए तो क्या है, डेवलप की नेशन में आता है, ठीक है। इन्होंने बहुत ज़्यादा एमिशन किया और अपने आप को डेवलप कर लिया, ठीक है। बट इंडिया तो अभी भी, अभी भी किस स्टेज पे, डेवलपिंग स्टेज पे। तो कहने का मतलब यह है कि अगर मान लीजिए रिन्यूएबल या फिर जो लो एमिशन टारगेट है, ठीक है, यूएसए को थोड़ा ज़्यादा जो है इस पे काम करना पड़ेगा और इंडिया को थोड़ा कम काम करना पड़ेगा, क्योंकि इंडिया अभी भी डेवलपिंग स्टेज पे है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है उसके लिए यूएसए ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल है then you India, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी है, इंडिया की भी है, ठीक है, और यूएसए की भी है, बट यूएसए की रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ी ज़्यादा है कंपेयर टू इंडिया, क्योंकि यूएसए जैसी कंट्रीज़ ने अपने आप को डेवलप कर लिया बहुत सारे रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करके, बट इंडिया जो है अभी भी डेवलपिंग नेशन की कैटेगरी में आता है। तो इंडिया को जो है थोड़ा और चांस देना चाहिए और ज़्यादा जो है इनको थोड़ा लिबर्टी देना चाहिए अपने आप को डिफरेंट डेवलप करने का। तो कहने का मतलब यही है कि जो कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, इसका कॉन्सेप्ट यही है कि जो डेवलपिंग, डेवलपिंग नेशन है उनको थोड़ी ज़्यादा प्रायोरिटीज, प्रायोरिटाइज, प्रायोरिटाइज और या फिर मैं बोलूँ प्रायोरिटीज़ देना चाहिए, ठीक है, compare to developing, develop nation जैसे यूएसए, तो ताकि जो डेवलपिंग कैटेगरी की स्टेट हैं वो भी अपने आप को डेवलप कर सकें, ठीक है। I hope this point is clear. और अगर बात करें एल टी लेट्स की, तो इन्होंने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए, जैसे एग्जांपल लाइफ इनिशिएटिव, ठीक है, लाइफस्टाइल, जिसमें हम स्पेशली इको फ्रेंडली लाइफस्टाइल व्यतीत करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं concern raise by India in the COP 27। देखिए इंडिया के द्वारा कंसर्न क्या क्या रेज किए गए। सबसे पहला है कि gap in operationalising in the principle of equity and climate justice. कहने का मतलब देखिए, पहले मैं बता देता हूँ क्लाइमेट जस्टिस या फिर इक्वालिटी होता क्या है। देखिए equity and climate justice and common but differentiated responsibility respective capabilities in the life of different national circumstances. कहने का मतलब यह है कि इंडिया ने जो है यहाँ पे कंसर्न रेज किया कि भैया आप हम इंडिया जैसी कंट्रीज़ को क्यों अर्ज कर रहे हो कि हम जो है अपने टारगेट बढ़ाएं। इन कई सारी कंट्रीज़ बोल रही थी कि इंडिया को भी अपने टारगेट बढ़ाने चाहिए, ठीक है। इंडिया का कंसर्न ही यही था कि भैया आप इंडिया को क्यों बोल रहे हो, इंडिया तो अभी भी डेवलपिंग नेशन में आता है, तो आप इंडिया को क्यों इंसिस्ट कर रहे हो कि भैया आप अपने टारगेट बढ़ाओ, अपने टारगेट बढ़ाओ। तो जो हमारे इक्विटी है, क्लाइमेट इक्विटी, इसका कॉन्सेप्ट कहाँ गया, क्लाइमेट जस्टिस का कॉन्सेप्ट कहाँ गया, आपने इंडिया जैसी कंट्रीज़ को डेवलप होने का चांस ही नहीं दिया, ठीक है।
तो ये जो कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी है प्रिंसिपल कैसे अच्छे से इंप्लीमेंट होगा, तो यही इंडिया का पहला कंसर्न था कि आप फोकस तो करते हो क्लाइमेट इक्विटी, क्लाइमेट जस्टिस पे, बट इंडिया को आप डेवलप होने का चांस नहीं दे रहे, ठीक है। तो ये जो है जो प्रिंसिपल है इक्विटी और क्लाइमेट जस्टिस का इंडिया के, इंडिया को लेकर, मतलब इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखें तो इसमें बहुत ज़्यादा गैप है, ठीक है। डेवलप, डेवलप नेशन जो है इंडिया जैसी कंट्रीज, छोटी-छोटी कंट्रीज़ को जो चांस नहीं देती ताकि वो भी डेवलप हो सके, ठीक है। अगला हमारा mindless consumption and utilization of carbon budget. Rapidly shrinking global <coughs> carbon budget must be equitably share among all countries, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि देखिए ऑब्वियस ही बात है, क्रा-, कार्बन एमिशन जो है बहुत रैपिडली इंक्रीज हो रहा है। अब इसको डील करने के लिए आपके पास बजट भी होना चाहिए, पैसा भी होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारा कार्बन बजट है उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन हो-, होना चाहिए उस पैसे का, ठीक है, वो सारी कंट्रीज़ के बीच में इक्वल होना चाहिए। ये दूसरा जो कंसर्न है इंडिया ने रेज किया एट the COP 27। अगला हमारा development need, developmental need for developing countries should be given due consideration. अब देखिए कहने का मतलब ये है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है, मैंने अभी बताया, अब वो तो अभी भी डेवलपिंग कन-, डेवलपिंग नेशन में आती हैं, तो उन जैसी कंट्रीज़ जैसे इंडिया जैसी कंट्रीज़ को जो है चांस देना चाहिए कि वो जो अपनी डेवलपमेंटल नीड है वो फुलफिल कर सकें, ठीक है। क्योंकि जो डेवलपिंग डेवलप कंट्रीज़ है जैसे चाइना, यूएसए, इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ा ज़्यादा बनता है, ठीक है, तो इनको ज़्यादा मेजर लेने चाहिए कंपेयर टू इंडिया, ठीक है, क्योंकि इंडिया की responsibility green house gases emission में थोड़ी कम है कंपेयर टू these two, जैसे यूएसए और चाइना, ठीक है। अगला हमारा introduction of carbon border measure, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि हर कंट्रीज़ को, फॉर एग्जांपल जैसे मान लीजिए कोई भी कंट्रीज़ है ए बी सी, कोई भी मान लीजिए कंट्रीज़ है, तो हर कंट्रीज़ को जो है अपना कार्बन बॉर्डर जो है बनाना पड़ेगा या फिर मेजर करना पड़ेगा कि हम जो है इससे ज़्यादा जो है कार्बन एमिशन नहीं करना करेंगे। तो अगर मान लीजिए एक बॉर्डर या फिर एक बॉर्डर डिमार्केट कर देंगे कि भैया हम इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, तो एक जो ट्रस्ट डेफिसिट है कंट्रीज़ के या फिर पार्टीज़ के बीच में वो नहीं होगा, ठीक है, और अल्टीमेटली जो हम टारगेट रखे हमने वो भी अचीव कर पाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि हमको जो कार्बन बॉर्डर मेजर रखने पड़ेंगे। फिर अगला हमारा एक्सटेंडिंग स्कोप ऑफ मिटिगेशन और to agriculture under the carnivorous joint work on agriculture, जिसका एक्रोनिम मैंने बताया था अभी कुछ देर पहले। तो कहने का मतलब ये है कि हमारे जो, सोच के देखिए आप, हमारे जो स्मॉल फार्मर्स हैं या फिर जो मार्जिनलाइज फार्मर जो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर पे ही डिपेंड रहते हैं, तो आप सोच के देखिए अगर मान लीजिए एग्रीकल्चर पे भी रिस्ट्रिक्शन लगा देंगे तो ये जो स्मॉल लैंड होल्डर्स हैं या फिर फार्मर्स, छोटे-छोटे फार्मर्स हैं, वो कहाँ जाएंगे जो डायरेक्टली हमारे सिर्फ और सिर्फ किस पे डील करते हैं, एग्रीकल्चर पे। तो अगर मान लीजिए आप क्लाइमेट चेंज है, ठीक है, क्लाइमेट चेंज डायरेक्टली इनको हिट कर देगा, ठीक है, या फिर आप जो है इनको रिस्ट्रिक्ट करोगे कि भैया ऐसी प्रैक्टिस एग्रीकल्चर में मत करो, तो ये जो स्मॉल लैंड होल्डिंग है या फिर लैंड होल्डर है या फिर स्मॉल फार्मर है वो कहाँ जाएंगे, कैसे अपना जो लाइवलीहुड वो व्यतीत कर पाएंगे, ठीक है। तो जैसे अगला इंडिया के द्वारा कंसर्न रेज किया गया।
फिर अगला हमारा selecting single out sources of emission. अब इंडिया का जो अगला कंसर्न है ना, ये बोलते हैं कि हम जो है ना कुछ कुछ चुनिंदा लोग जो कार्बन एमिशन के सोर्स हैं उन पे ही फोकस करते हैं, बट इसके अलावा बहुत सारे ऐसे सोर्सेज भी हैं जिनको हम लेफ्ट आउट कर देते हैं और उससे भी लार्ज स्केल जो हमारे यहाँ पे एमिशन होता है। तो अगला इंडिया का कंसर्न ये है कि हम जो है सारे सोर्सेज पे इक्वली फोकस करें, ऐसा नहीं है कि कुछ सोर्सेज पे हम फोकस करें और कुछ पे ना करें। तो इनका कहने का मतलब ये है कि जितने भी सोर्सेज हैं सब पे इक्वली हमको कंसर्न देना है, ठीक है, कि किससे कितना एमिशन हो रहा है, ठीक है। तो अगर हम सारी चीज़ों को इक्वली प्रायोरिटाइज करेंगे तो हम जो है जो हमको मतलब हमारी नज़र में नहीं आता बट बहुत लार्ज स्केल पे एमिशन रेट मतलब करता है हमारी सोसाइटी में, तो उन चीज़ों को भी हम आइडेंटिफाई कर पाएंगे, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा है कि जो क्लाइमेट फाइनेंस की डेफिनेशन है ये बहुत ज़्यादा अनक्लियर है, जो मैंने अभी बताई भी थी आपको। फिर अगला हमारा क्लाइमेट फाइनेंस की भी शॉर्टेज है, ठीक है। इन्होंने बोला था कि हम 2050 तक हमको 10 ट्रिलियन डॉलर की जो है मदद लगेगी क्लाइमेट चेंज को डील करने के लिए, और 2070 तक हमको जो है इसका अमाउंट और ज़्यादा इंक्रीज़ करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि पैसे की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है बट हमारे पास पैसा अवेलेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। अब वे फॉरवर्ड सबसे पहले डिस्कस करें उससे पहले ये देख लेते हैं कि इवेंट या फिर करंट पॉलिसी क्या है उसको लेके। सबसे पहले अगर बात करें low carbon development for electricity system की बात करें तो सबसे पहला नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, जिसमें टारगेट रखा था हमने कि 2030 तक हम जो 50% जो हमारी एनर्जी होगी वो नॉन फॉसिल फ्यूल से वो करेंगे, ठीक है, अचीव करेंगे। फिर अगला हमारा रिन्यूएबल एनर्जी परचेस ऑब्लिगेशन जो है, जो है हमारे रिन्यूएबल एनर्जी पे स्पेशली फोकस किया जाता है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा जो हमारे जो हमारी इंडस्ट्रीज़ हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी पे फोकस कर सके। फिर हमने ग्रीन एनर्जी कॉरिडोर भी बनाए। फिर अगला हमारा three fold rise of nuclear install capacity by the year of two thousand thirty thirty two, ठीक है। तो ये भी याद रखना कि हमने जो है न्यूक्लियर इंस्टॉल कैपेसिटी जो हमने इस्टेब्लिश करने की बात की है, तीन याद रखना, three three fold rise of install nuclear install capacity, ठीक है। तो ये दो हज़ार बत्तीस तक जो हम स्टैब्लिश करने की बात करते हैं, ठीक है, या फिर हमने सोचा ऐसा। फिर अगला हमारा अगर बात करें integrated efficient inclusive low carbon transportation system, तो ये जो है twenty percent ethanol blending petrol by the year of two thousand twenty five. और ये सारा का सारा डेटा याद रखने वाला है, तो मैं आपको एडवाइस करूँगा कि सारा का सारा डेटा आप अपनी जो है जो भी आप जहाँ नोट्स बनाते हो वहाँ कोट कर लेना, ठीक है, या फिर बुलेट पॉइंट में लिख लेना। फिर अगला हमारा जो पॉइंट है Indian railway become net zero by the year of two thousand thirty, ठीक है। तो इंडियन रेलवे ने प्रॉमिस किया कि 2030 तक हम जो है नेट जीरो कार्बन एमिशन जो है एमिटर बन जाएंगे। फिर अगला हमारा national master plan for multi modal connectivity, जिसको पीएम गति शक्ति बोलते हैं। फिर अगला हमारा leapfrogging direct reach Bharat stage six emission. फिर अगला हमारा adaptation in urban design energy Material efficiency in building and sustainable urbanisation, specially अगर बात करें तो ये जो है सस्टेनेबल अर्बनाइजेशन की बात कर रहा है, ठीक है, इसी को लेके जो है ये इनिशिएटिव लिए गए। फिर सस्टेनेबल अर्बन अर्बनाइजेशन की बात करें तो सबसे पहला हमारा जो पॉइंट है नेशनल अर्बन पॉलिसी फ्रेमवर्क, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखना है। फिर अगला हमारा national building code, energy conservation building code, eco Niwas Samhita, ठीक है, तो ये सारे के सारे जो हमारे इको फ्रेंडली इनिशिएटिव हैं जो स्पेशली अर्बन एरिया में काम आते हैं। और इनमें समझाने जैसा कुछ है नहीं, ये इनिशिएटिव है जिनके डायरेक्टली आपको नाम ही याद रखने हैं, इसीलिए मैं जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ क्योंकि नाम, नाम ही आपको याद रखने हैं, उससे ज़्यादा आपको कुछ भी याद नहीं रखना, ठीक है। अगर आप कोड भी करोगे एसे वगैरह में तो सिर्फ और सिर्फ आपको नाम ही कोड करने पड़ेंगे। अगला हमारा इंडियन कूलिंग एक्शन प्लान, फिर national mission on sustainable habitat, ठीक है, एक्सटेंडेड प्रोसीजर रिस्पॉन्सिबिलिटी 2021। अगर बात करें economy wide decoupling of the growth from the emission and development uh, of an efficient innovative low emission industrial system, ठीक है, इसमें अगर बात करें इनिशिएटिव की तो सबसे पहला हमारा national mission on enhance energy efficiency, ठीक है, standard of labelling schemes, energy efficiency financing platform, ठीक है। अगर बात करें नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स तो ये स्पेशली हमारे जो फ्यूल्स है उसको ऑल्टरनेटिव के रूप में हम लेके आए हैं। फिर अगला हमारा green hydrogen technology and infrastructure promotion, ठीक है, तो ये स्पेशली बात करता है कि कैसे हम जो हम इंडस्ट्रीज़ हैं हमारी उनको लो एमिशन इंडस्ट्रीज़ बना सकते हैं। फिर अगला है हमारा कि C O two removal and related to the engineering solution, ठीक है, अगर बात करें सी ओ टू को कैसे रिमूव कर सकते हैं या फिर इंजीनियरिंग सोल्यूशन को कौन से ले, लेकर हमने कौन से इनिशिएटिव लिए हैं। सबसे पहला हमारा carbon capture utilisation and storage, ये सबसे ज़्यादा इनिशिएट इनोवेटिव जो स्टेप है हमने लिया है स्पेशली इंजीनियरिंग सोल्यूशन में कि हम जो है कार्बन को कैप्चर करने की काम बात करते हैं, जिससे हमारे यहाँ पे जो एनवायरनमेंट में जो कार्बन एमिशन हो रहा है उसको जो है और ज़्यादा कम कर सकें। अगला हमारा एनहांसिंग फॉरेस्ट वेजिटेशन कवर, ठीक है, इसको लेके हमने कौन कौन से इनिशिएटिव चलाए हैं। सबसे पहला हमारा नेशनल डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन, जिसमें हम जो है बात करते हैं 2030 तक कार्बन सिंक जो है 2.5 से लेके 3 बिलियन टन तक हम लोग कवर कर लेंगे। फिर अगला हमारा 26 मिलियन जो डिग्रेडेड लैंड है उसको दोबारा से रिस्टोर करेंगे by the year of 2030। और याद रखना S G, S D G goal जो है हमारे ये 2030 तक ही जो है हमने अचीव करने की बात कही है। फिर अगला हमारा 12 national biodiversity target in the line with the 20 global Aichi, Aichi biodiversity goals. फिर अगला हमारा और भी हमने बहुत सारे इनिशिएटिव चलाए, जैसे example national mission for green India, national afforestation programme, Nagar Van Yojana, ठीक है, national R E D, R E D D plus stands for reducing degradation strategy for the year of 2018। फिर अगला हमारा emission for the deforestation, D desert deforestation and forest, ठीक है, तो ये सारे के सारे इनिशिएटिव चलाए हैं जिससे कारण हम जो है जो हमारी ग्रीन वेजिटेशन या फिर फॉरेस्ट कवर है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं हमारी सोसाइटी में या फिर हमारे एनवायरनमेंट में, जिसके कारण जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है ये कम से कम हो। फिर अगला हमारा major gathering effort for the National Highway Authority of India, जिसको एन एच ए आई बोलते हैं, एंड इंडियन रेलवे, ठीक है। तो यह याद रखना, स्पेशली अगर बात करें ग्रीनरी से रिलेटेड तो हमारे यहाँ पे National Highway Authority of India या फिर इंडियन रेलवे ने बहुत सारे इनिशिएटिव लिए हैं, जिसके कारण हम जो है स्पेशली हमारे, आ, जो हमारे इंडियन रेलवे या फिर हाईवे के सेक्टर में हम जो है ग्रीनरी, ग्रीनरी एनहांस कर सकें। जैसे एग्जांपल, एक परफेक्ट एग्जांपल बताता हूँ। अभी हाल ही में एक एन एच ए आई जो है इन्होंने एक इनिशिएटिव चलाया था कि हम जो है जितने भी रोड हैं हमारे यहाँ पे, स्पेशली हाईवे या फिर कहीं भी रोड है, उनके साइड साइड में हम जितने हो सकेंगे पौधे लगाएंगे, जिससे देखिए पौधे जब ज़्यादा होते हैं ना तो जो कार्बन एमिशन होता है इसको अब्जॉर्ब कर लेते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जितने ज़्यादा हमारे यहाँ पे पौधे वगैरह होंगे उतना ही एमिशन हमारे यहाँ पे कम होगा, ठीक है। अगला हमारा economic and financial aspect of low carbon development, इसके सेक्टर में बात करें तो सबसे पहला business responsibility and sustainability report, जिसको बी आर एस आर बोलते हैं, बाय सेबी, ठीक है। अगला हमारा sustainable financial group establish by R B I. फिर अगला हमारा inclusion on renewable energy project under the priority sector lending, जिसको पी एस एल बोलते हैं, ठीक है, क्लियर। तो ये सारे के सारे मेजर इनिशिएटिव हैं जो आपको याद रखने हैं। अब बात कर लेते हैं वे फॉरवर्ड क्या हो सकते हैं, ठीक है, लॉन्ग टर्म टारगेट को लेके। सबसे पहला है enhance mitigation effort and from the developing countries. तो कहने का मतलब ये है कि जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उनके द्वारा जो मिटिगेशन एफर्ट है ये और ज़्यादा एनहांस करने पड़ेंगे, ताकि जो हमने 50 तक टारगेट रख रखा है, ठीक है, जो टारगेट हमने 2050 तक के लिए रख रखे हैं वो 2030 में ही अचीव कर लें। देखिए इसमें सबसे वाइटल रोल प्ले करेंगे हमारी डेवलप कंट्रीज़, जैसे यूएसए हो गया, चाइना हो गया। जब ये इनिशिएटिव लेंगे ना इन चीज़ों को अचीव करने के लिए तो टारगेट हमारा अचीव करना और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। फिर अगला हमारा जितना भी हम कंजप्शन करते हैं, ठीक है, वो सस्टेनेबल होना चाहिए। जैसे एग्जांपल सिंगल यूज़ प्लास्टिक है, इसको हम कम कर सकते हैं, जो इको फ्रेंडली प्रोडक्ट हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, ताकि जो हमारा इको फ्रेंडली लाइफ है ये कैंपेन हम पूरा नेशन वाइड जो है डेवलप कर सकें। फिर अगला हमारा just transition for the developing countries requires low carbon development. कहने का मतलब ये है कि जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, ठीक है, उनको ऐसा टेक्नोलॉजी या फिर ऐसा ऑल्टरनेट प्रोवाइड करना पड़ेगा जिसके कारण जो है कम से कम जो है ये डेवलप कंट्रीज़ लो एमिशन करें, ठीक है। इनको डेवलप करने का चांस तो दिया जाएगा, बट ये ऐसी स्ट्रैटेजी से अपने आप को डेवलप करें जो बहुत ज़्यादा लो एमिशन होता है जिससे, ठीक है। तो स्ट्रैटेजी इनको टाइम मिलेगा अपने आप को डेवलप करने का, बट इनकी जो स्ट्रैटेजी होनी चाहिए ऐसी होनी चाहिए कि जब कम से कम जो है डेवलपमेंट जो है इनकी डेवलपमेंट की राह में कम से कम जो है कार्बन एमिशन करें, ठीक है। फिर अगला हमारा need for a unified solidarity response for by the developing countries, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि ये जो है डेवलपिंग कंट्रीज जो है इनके साथ जो है अनफेयर जो कहते हैं नहीं कि अनफेयर ट्रीटमेंट ना हो, ठीक है, डेवलप कंट्री डेवलप होने का चांस दें, बट इनके यहाँ से भी एक सॉलिडारिटी या फिर यूनाइट रिस्पॉन्स आना चाहिए, ठीक है, ताकि ये भी थोड़ा बहुत जो है डेवलप कंट्रीज़ को जो है सपोर्ट कर पाएँ। अब सारा बर्डन जो है डेवलप कंट्रीज़ पे आप नहीं थोप सकते, ठीक है। जो डेवलपिंग कंट्री जैसे इंडिया, इनको भी थोड़ा बहुत सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि एक यूनिफाइड एक्शन होगा पूरे all from all over the world, ठीक है। तो जो हमने टारगेट वगैरह रखे हैं उनको अचीव करने में और ज़्यादा मदद मिलेगा। फिर अगला हमारा Long term goal for phasing out the fossil fuel, ठीक है। तो हमको लॉन्ग टर्म में फोकस करना है कि कैसे हम कम्प्लीटली जो है जो हमारा एमिशन होता है उसको फेज आउट कर सकते हैं, ठीक है। अगला हमारा स्केलिंग ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि हमको जो है क्लाइमेट फाइनेंस पे भी फोकस करना है, ठीक है। तो क्लाइमेट जब हमारे पास फंड वगैरह होगा या फिर फाइनेंशियल सपोर्ट होगा तो जो मेजर है वो लेना और ज़्यादा ईजी हो जाता है। अब बात कर लेते हैं कुछ हमने जो ऊपर की टर्मिनोलॉजी समझे, ठीक है, या फिर पढ़े थे उनके मतलब क्या है। जैसे एग्जांपल लॉस एंड डैमेज की बात करें, impact of climate change that can not be adapted to, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि ऐसे क्लाइमेट चेंज के इफेक्ट या फिर इम्पैक्ट जो हमको बहुत ज़्यादा टाइम तक या फिर मैं बोलूँ परमानेंट लॉसेस हमको फेस करने पड़ते हैं। फॉर एग्जांपल अब जैसे एग्जांपल डेजर्टिफिकेशन है या फिर डिग्रेडेशन, लैंड डिग्रेडेशन है, ये बहुत ज़्यादा टाइम लेता है रिस्टोर होने के, या फिर कई बार तो होता ही नहीं है। तो बहुत सारे जो परमानेंट लॉसेस होते हैं, ठीक है, इसी को कहते हैं हम लॉस एंड डैमेज, ठीक है। याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे एग्जाम्पल एक्सट्रीम इवेंट, जैसे example flood, hurricane type, typical, uh, tropical cyclone, तो ये सारे के सारे इम्पैक्ट ऐसे होते हैं, या फिर temperature rise, sea level rise, तो ये जो हमको जो इम्पैक्ट है इसके क्लाइमेट चेंज के, ये परमानेंटली देखने मिलते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल सी ले, सी लेवल राइज हो गया, अब इसको आप कुछ कर नहीं सकते, फ्लड आ गया, ठीक है, अब इसको कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। अगला हमारा जो टॉपिक है ये, या फिर जो टर्मिनोलॉजी है, ये जस्ट ट्रांजिशन, ठीक है। इनका कहने का मतलब ये होता है कि जो भी आप कर रहे हो, ठीक है, इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन या फिर इकोनॉमी या फिर जो भी आप इकोनॉमी ग्रीन कर रहे हो, इसका जो बेनिफिट है ये फेयर और इंक्लूसिव हो, ठीक है, जिससे जितने भी लोग हैं, ठीक है, सब लोग को बेनिफिट मिल पाए, ठीक है। तो दोबारा बता देता हूँ, जस्ट ट्रांजिशन मतलब ये हो, एक ऐसा मैकेनिज्म होता है जिससे आप इकोनॉमी को ग्रीन तो करते ही हो, बट इसका जो सपोर्ट है या फिर जो इसका डिस्ट्रीब्यूशन है फेयर और इंक्लूसिव होता है, जिसके कारण सारे लोग जो सारे इंडिविजुअल हैं उनको मदद मिल पाती है। फिर नेट ज़ीरो कहने का मतलब ये है कि जितना आप कार्बन एमिट कर रहे हो उतना ही आप अब्जॉर्ब भी कर लो। फिर अगला आ रहा है ग्रीन वॉशिंग, मतलब कहने का मतलब ये होता है कि जब आप जो है अपने मिसलीडिंग जो है करते हो, ठीक है, अपनी जनता को या फिर लोगों को, ठीक है, कि आप कर कुछ और रहे हो बट आप दिखा कुछ और रहे हो, ठीक है। जब हम मिसलीड करते हैं या फिर मिस इन्फॉर्मेशन वगैरह देते हैं तो उसको कहते हैं ग्रीन वॉशिंग। मैं पढ़ देता हूँ, कौन बाय द एनवायरनमेंट जय वाटर वाटर वॉस्टरवेल्ड, ठीक है, in 1986 it is a practice make marketing companies और organisation as being environmentally friendly when the practice activist pollute the environment, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप जो अपनी ऑर्गेनाइजेशन या फिर अपनी जो इंस्टीट्यूशन है उसको इको फ्रेंडली दिखाने की कोशिश करते हो, ठीक है। अगर बात करें फॉर्म ऑफ ग्रीन वॉशिंग, तो सबसे पहला हमारा फिबिंग, नॉन नो प्रूफ, फिर अगला हमारा हिडन ट्रेड टैरिफ, फिर अगला हमारा इररिलेवेंस, लेस इविल्स, फिर अगला हमारा वेगनेस। तो ये सारे के सारे पैरामीटर शो करे जाते हैं ग्रीन वॉशिंग के लिए, ठीक है। तो कहने का मतलब यही कि जब आप मिसलीडिंग या फिर मिस इन्फॉर्मेशन देते हो आपने टर-, जो आपने टारगेट अचीव किए हैं, ठीक है, तो उसको कहते हैं ग्रीन वॉशिंग। अगर बात करें जो एक्रोनिम बता रहा था Caribbean joint, uh, work on agriculture, ठीक है, तो ये जो है हमारे U N F C C जो है उनका एक इनिशिएटिव है या फिर लैंडमार्क डिसीजन है, ठीक है, that recognise unique potential of agriculture tackling climate change, ठीक है। तो याद रखना ये जो एक यूनिक प्रैक्टिस ऑफ एग्रीकल्चर है जो स्पेशली क्लाइमेट चेंज को डील करने के लिए बनाई गई, और याद रखना ये 2017 में लाई गई थी जब हमारी कॉप 23 की मीटिंग हो रही थी, ठीक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर बात करें कौन कौन सी चीज़ें पे फोकस किया जाता है तो soil, nutrients, use of water, livestock, method of assessing adaptation, social economic, food security dimension, ये सारे के सारे क्लाइमेट चेंज के पर्सपेक्टिव से देखे जाते हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी। मैंने अभी बताया था यूएसए और इंडिया का एग्जांपल देखे कि यूएसए की थोड़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है और इंडिया की थोड़ी कम रिस्पॉन्सिबिलिटी इस रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्लाइमेट चेंज को लेकर, तो इसी को कहते हैं हम कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ठीक है। कार्बन बजट की बात करें तो carbon budget is the maximum amount of cumulative net, net global anthropogenic CO two emission that would result in limiting global warming to a level of 1.5 to और 2.2 degree Celsius with the given likelihood, ठीक है। अगला बात करें क्लाइमेट इक्विटी की, तो जो क्लाइमेट चेंज है या फिर क्लाइमेट इक्विटी का जो बेनिफिट है, ठीक है, या फिर क्लाइमेट प्रोटेक्शन का जो एफर्ट है, सबको इक्वली बेनिफिट करें, ठीक है। ऐसा ना हो कि कोई एक इंडिविजुअल या कोई एक एंटिटी जो है बर्डन फेस करे, ठीक है। तो क्लाइमेट इक्विटी मतलब होता है कि जब सबको हम जो है एक जैसा जो है बेनिफिट पहुँचा पाएँ इस क्लाइमेट चेंज की या फिर जो भी हमारे क्लाइमेट चेंज से इनिशिएटिव लेते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि किसी एक कंट्री पे बर्डन ना आए, सबको इक्वली जो है एफर्ट लगाना पड़े या फिर सबको इक्वल प्रोटेक्शन जो में है क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड मिल सके। अगर बात करें स्टैनिंगो, ठीक है, नेटवर्क की, तो ये कॉप ट्वेंटी जो कॉप नाइनटीन की मीटिंग हुई थी 2013 में, ठीक है, तो उस टाइम पे ये मैकेनिज्म सामने आया था, ठीक है, for loss and damage to catalyst and technical assistance for averting, minimising, addressing the loss, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि एक ऐसा नेटवर्क होता है जिसके कारण जो है लॉसेज जो है कम से कम फेस करने पड़े हमको, इन चीज़ को हमको टेक्निकल असिस्टेंस वगैरह प्रोवाइड करता है। अगर बात करें आर्टिकल 6.2 ऑफ पेरिस एग्रीमेंट, तो ये स्पेशली बात करता है इंटरनेशनली ट्रेडेड मिटिगेशन आउटकम, ठीक है, जिसको I T M O बोलते हैं, ये इस पे फोकस करता है। अगर बात करें क्लाइमेट फाइनेंस की, तो discussion surrounding the climate finance formed an important part of UN climate change, या फिर मैं बोलूँ कॉप ट्वेंटी सेवन, ठीक है। क्लाइमेट फाइनेंस जो है कॉप ट्वेंटी सेवन का एक मेजर इशू रहा था या फिर मेजर पॉइंट ऑफ डिस्कशन रहा था, ठीक है। अगर बात करें क्लाइमेट फाइनेंस की, ठीक है, climate finance is local, national और transitional funding for from public, private and alternative sources to support the climate change mitigation and adaptation action. कहने का मतलब यह है कि एक ऐसा फाइनेंशियल मैकेनिज्म होता है जिसमें हमारे जो पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर या फिर ऑल्टरनेट सोर्स हो सकते हैं, जिसके कारण जो क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन अडेप्टेशन है, एक्शन है, उनको सपोर्ट किया जा सके, ठीक है। दोबारा बोल देता हूँ, देखिए क्लाइमेट फाइनेंस एक ऐसा लोकल मैकेनिज्म, लोकल या फिर नेशनल या फिर इंटरनेशनल मैकेनिज्म है, ठीक है, जिसके कारण जो पब्लिक सेक्टर, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर या फिर ऑल्टरनेट जो भी सोर्स होते हैं वहाँ से जो फाइनेंशियल सपोर्ट है वो लिया जाता है और अल्टीमेटली जो क्लाइमेट मिटिगेशन है या फिर क्लाइमेट अडेप्टेशन एक्शन है उनको सपोर्ट किया जाता है, ठीक है।
U S D four trillion per per year need to be invest in renewable energy up till two thousand and thirty, ठीक है, to able to reach the net zero emission by the year of 2050। कहने का मतलब ये है कि अगर हमको 2050 तक नेट ज़ीरो बनना है तो 2030 तक हमको 4 ट्रिलियन डॉलर जो है स्पेंड करने का करना पड़ेगा हमारी रिन्यूएबल एनर्जी पे, अगर हमको एक्चुअली अचीव करना है नेट ज़ीरो एमिशन, ठीक है। याद रखना, अगर बात करें सिग्निफिकेंस की क्लाइमेट फाइनेंस की, तो सबसे पहला जस्ट ट्रांजिशन बनाएगा। मैंने अभी बताया था जस्ट ट्रांजिशन क्या होता है, ठीक है, तो दोबारा नहीं बताऊंगा। फिर लॉस एंड डैमेज भी को भी एड्रेस करने में भी मदद करेगा, जो हमारे वल्नरेबिलिटी या फिर डेवलपिंग कंट्रीज़ की जो वल्नरेबिलिटी है उसको, उसको डील करने में मदद करेगा। फिर अगला हमारा कि जो हमारा नेचुरल कैपिटल एंड बायोडाइवर्सिटी है उसके डैमेज को भी रिस्टोर करने में मदद करेगा। या अगर बात करें बायोडाइवर्सिटी की और नेचुरल कैपिटल की, तो ये तो आपको पता ही होगा कि क्या होता है, ठीक है। अगर बात करें financial mechanism establish for climate finance under the UNFCCC and related agreement, ठीक है, तो याद अगर बात करें कौन कौन से मैकेनिज्म है जिसके थ्रू जो है हम क्लाइमेट फाइनेंस वगैरह करते हैं, तो सबसे पहला हमारा fund manage by the global environment facility, जिसमें सबसे पहला आता है, पहला हमारा आता है स्पेशल क्लाइमेट चेंज फंड, ठीक है, जो कि 2001 में स्टैब्लिश हुआ था, जो स्पेशली बात करता है अडॉप्ट एडेप्टेशन पे, technology transfer, capacity building, energy transport, industry, agriculture, forestry management, economics, desert diversification, these are the priority sector which they focus upon, ठीक है। अगला हमारा है लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज फंड, जिसको एल डी सी एफ बोलते हैं, ठीक है, establish to support a work programme to assist the least developed countries parties, जिसको एल डी सी बोलते हैं। फिर अगला हमारा अडेप्टेशन फंड, ठीक है, ये 2001 में स्टैब्लिश हुआ था, जो स्पेशली हमारे अडेप्टेशन प्रोजेक्ट या फिर प्रोग्राम है डेवलपिंग कंट्रीज में, उनको फोकस कर सके। 5% of share procedure proceeds from the new market based on UNFCCC mechanism established by Article 4.6 of the Paris Agreement. मैंने अभी समझाया था आ-, हमारे जो आर्टिकल फोर सिक्स पॉइंट फोर जो है वो क्या किससे डील करता है, मैंने अभी समझाया था। अगला हमारा ग्रीन क्लाइमेट फंड, ठीक है, फंड जिसको हम जी, जी सी एफ बोलते हैं, ठीक है, याद रखना, ये 2020 में स्टैब्लिश किया गया था और इसके अंदर प्लेज रखा गया था, ठीक है, सॉरी 2010 में स्टैब्लिश किया गया था और 2020 में इन्होंने प्लेज बनाई थी कि हम जो इसके अंडर में 100 बिलियन का जो फंड है वो मोबिलाइज करेंगे, ठीक है। अगला जो हमारा है सोर्सेस ऑफ क्लाइमेट फाइनेंस, सबसे पहला हमारा वर्क जैसे U N F C C, U N, U N C D, U N C C D, फिर अगला हमारा, अ, international financial institution, multilateral development bank, world bank, ठीक है, एशियन डेवलपमेंट बैंक। अगला हमारा एलोकेशन ऑफ नेशनल गवर्नमेंट, फिर अगला हमारा कार्बन प्राइसिंग इंस्ट्रूमेंट, जैसे example carbon market approach, emission trading scheme, carbon emission tax. अगला हमारा private, private finance through the green bond, green deposit. तो ये सारे के सारे जो है सोर्सेस रहते हैं क्लाइमेट फाइनेंस को डील करने के लिए। अगर बात करें सो जो हमारी जो सराउंडिंग है क्लाइमेट फाइनेंस को लेके, उसके अंडर में क्या-क्या सोर्सेज जो प्रॉब्लम्स है, तो सबसे पहला हमारा इनसफिशिएंट अमाउंट, ठीक है, आप कितना भी आप स्पेंड कर लीजिए बट जो ये अमाउंट है ये इनसफिशिएंट ही रहता है, ठीक है, क्योंकि हमको बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए। मैंने अभी बताया था ना कि हमको बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए कार्बन एमिशन को डील करने के लिए, तो जो अमाउंट रहता है ये हमेशा इनसफिशिएंट ही रहता है। फिर अगला हमारा ट्रस्ट इशू, ठीक है, कई बार होता है क्या है कि जो हमारे डेवलप कंट्रीज़ हैं, ठीक है, डेवलप कंट्रीज़ जो है पैसा वगैरह देती नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये सोचिए कि हम ही पैसा क्यों दे, डेवलप, डेवलपिंग कंट्रीज़ पैसा नहीं दे रही, तो एक ट्रस्ट जो इशू रहता है वो रहता ही रहता है हमेशा। फिर अगला हमारा ये जो प्राइवेट सेक्टर है, specially developing countries, in developing countries में जो प्राइवेट सेक्टर जो है बहुत ज़्यादा कम पार्टिसिपेशन करता है, जिसके कारण जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है वो अपने टारगेट अचीव नहीं कर पाती। फिर अगला हमारा कॉमन डेफिनेशन नहीं है सबके लिए, ठीक है, जो क्लाइमेट फाइनेंस की डेफिनेशन है सबके लिए अनक्लियर है, ठीक है, कोई डेफिनेशन मानता है कोई डेफिनेशन नहीं मानता है, तो क्लियर डेफिनेशन नहीं है। अगर मान लीजिए क्लियर डेफिनेशन होगी हमारे पास तो सबको जो है उस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग ही काम करना पड़ेगा। फिर अगला हमारा low share of grant loans, ठीक है, accounted for the largest public share of the climate finance between the year of 2016 and 2020, ठीक है, amount is 70% of the 72% of the total public financial finance provided. फिर अगला हमारा अनफंडिंग ऑफ द अडेप्टेशन, ठीक है, हमारे यहाँ पे जो अडेप्टेशन है उसको फंड किया ही नहीं जाता, ठीक है, तो ये सारे के सारे मेजर इश्यूज हैं। अगर बात करें डेवलपिंग कंट्रीज़ के द्वारा क्लाइमेट फाइनेंस को लेके कौन-कौन से चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं, सबसे पहला डेप्ट burden, limited technical human resources, insufficient process, lack of harmonisation in the climate finance. फिर अगला हमारा shortage, storage, shortage of grant based financing, low awareness, unique climate and fiscal vulnerability, ठीक है, तो ये मेजर चैलेंजेस हैं जो डेवलपिंग कंट्रीज़ के द्वारा फेस करे जाते हैं। अब बात कर लेते हैं क्लाइमेट फाइनेंस एंड इंडिया, ठीक है, सबसे पहले इंडिया's क्लाइमेट फाइनेंशियल नीड, सबसे पहले हमारा cumulative investment of up to 6 से लेके 8 ट्रिलियन यूएसडी, ठीक है, ये हमने टारगेट रखा है पन-, 2015 से लेके 2030 तक। फिर अगला हमारा India needs around 10 trillion to achieve net zero by the year of 2070, ठीक है, तो अगर हमको 70 तक अचीव करना है तो हमको 10 ट्रिलियन डॉलर जो है लगेगा, ठीक है, नेट ज़ीरो बनने के लिए। अगर बात करें स्टेप कौन-कौन से लिए गए हैं तो याद रखना इंडिया के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला हमारा national adaptation fund for climate change, ठीक है, तो जिसको एन ए एफ सी सी बोलते हैं, 2015 में लेके आया गया था। फिर अगला हमारा प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, ठीक है, जो स्पेशली जो हमारे रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट है उनको फंड करता है या फिर उनको जो है सपोर्ट करता है, इसको कहते हैं प्रायोरिटी सेक्टर। फिर अगला हमारा issuance of the green deposits and green bond, ठीक है, दो हज़ार बैंक, 2015 में जो येस बैंक है उन्होंने इशू किया था फर्स्ट ग्रीन बॉन्ड, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है चीज़, ठीक है। अगला हमारा सस्टेनेबल फाइनेंशियल ग्रुप जिसको एस एफ जी बोलते हैं, जो आर बी आई के द्वारा सेटअप किया गया था, जो स्पेशली हमारे नेशनल एंड इंटरनेशनल एजेंसीज हैं उनको डील कर सके, उनके इश्यूज से डील कर सकते हैं, specially in the climate area, climate change area, ठीक है, या फिर क्लाइमेट चेंज के सेक्टर में, ठीक है। अगला हमारा R B I joined the network for greening financial system, ठीक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ का है, जिसको एन जी एफ एस बोलते हैं, a group of central bank and supervise-, supervisor of willing to share the best practices and contribution To the development environment and climate risk management in the financial sector. ठीक है, तो ये मेजर मेजर जो है हमारे इनिशिएटिव चलाए हैं जिससे हमारी जो कार्ब जो क्लाइमेट फाइनेंस है उसको डील किया जा सके या फिर उनसे इशू जो रिलेटेड इश्यूज़ हैं उनको डील किया जा सके। ठीक है, अब बात कर लेते हैं वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है क्लाइमेट फाइनेंस को लेके। देखिए, सबसे पहला जो है increase efficiency of financial market. जो हमारे फाइनेंशियल मार्केट है, ठीक है, उनकी जो एफिशिएंसी है वो इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। अब इन, इन एफिशिएंसी कैसे इंक्रीज़ हो सकती है? सबसे पहला हमारा बेटर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करके, ठीक है, ट्रांसपेरेंसी लेके, टैक्सोनॉमी जो है उन उसमें जो ट्रांसपेरेंसी अकाउंट अकाउंटेबिलिटी लाके, या फिर जो क्लाइमेट रिस्क है उनको मिटिगेट कर सके, ठीक है, फिर जो हमारा कंज्यूमर है उनके राइट्स को प्रोटेक्ट करके। तो ये सारे के सारे जो अगर मान लीजिए फाइनेंशियल मार्केट में हम एफिशिएंसी लेके आ जाते हैं, जो हमारे क्लाइमेट चेंज है उससे जो फाइनेंशियल हमको कंस्ट्रेन वगैरह होता है वो भी नहीं होगा। फिर अगला हमारा setup climate club and cross border financial initiative, जैसे एग्जांपल जस्ट ट्रांजिशन पार्टनरशिप। फिर अगला हमारा transformation of M D B I F I, ठीक है, including reforming operation practices and prioritising. ठीक है, अगर मान लीजिए हम जो है प्रायोरिटाइज करके जो चीज़ों को ट्रांसफॉर्म करते हैं तो बहुत ज़्यादा जो है हमको मदद मिलता है। अगर मान लीजिए आप रैंडमली कोई चीज़ इनिशिएटिव लेते हैं तो ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है आपको अचीव करना। ठीक है, अगर मान लीजिए आप पॉलिसी बना रहे हैं या फिर फ्रेमवर्क बना रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंग आप कुछ काम करते हैं तो हो सकता है कि वो जो है थोड़ा ज़्यादा कारगर साबित होगा रैप इंस्टेड ऑफ रैप जो है रैंडमली कोई चीज़ काम करना। ठीक है, अगला हमारा expanding availability of low cost and debt free finance. ठीक है, a develop a doubling and concessional finance is needed from the developing developed countries by the year of 2025 from the 2019. ठीक है, further developed nation need to be deliver on a globe goal of 100 billion as soon as possible. ठीक है, तो याद रखना जो डेवलप हमारी नेशंस हैं, ठीक है, इनको जो है 100 बिलियन का जो डॉल 100 बिलियन डॉलर का जो है डिलीवरी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अभी बहुत जितना मतलब कहते नहीं एज सुन एज पॉसिबल जो है इनको 100 बिलियन तक का जो है फाइनेंस प्रोवाइड करना पड़ेगा। ठीक है, ताकि जो हमारी डेवलप कंट्रीज़ हैं उनको बहुत ज़्यादा कम बर्डन फेस करना पड़े। फिर अगला हमारे creating common language and standard for climate change, ठीक है, या फिर क्लाइमेट फाइनेंस। तो कहने का मतलब ये है कि जो कॉमन क्लाइमेट फाइनेंस है, जो भी आप कोई मैकेनिज्म बनाते हो तो उसके लिए कॉमन लैंग्वेज होनी चाहिए, कॉमन स्टैंडर्ड होने चाहिए। ठीक है, फिर अगला हमारा enhance financing avenues and adaptation such as through the innovative instrument, जैसे एग्जांपल स्पेशल ड्राइंग राइट्स। फिर अगला हमारा वॉलंटरी कार्बन मार्केट, फिलियांथ्रोपी, ठीक है, concession for unrisk capital vehicles and guarantee. तो ये सारे के सारे इनिशिएटिव या फिर इंस्ट्रूमेंट हैं, या फिर मैं बोलूँ इनोवेटिव इन इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो आप चला सकते हो in order to tackle climate finance related issues. ठीक है, अगला है हमारा mobilise domestic finance and central bank. ठीक है, तो हम जो है डोमेस्टिक फाइनेंस या फिर हमारी जो सेंट्रल बैंक है उसको मोबिलाइज कर सकते हैं जो क्लाइमेट चेंज है उससे इशूज़ जो है उससे उसको डील करने के लिए। ठीक है, अगर बात करें रिलेटेड इशूज़ की तो climate finance delivery plan progress report Advancing the ten collective action, जैसे example publish by the Canada, Canada and Germany, ठीक है। तो याद रखना जो कनाडा है और जर्मनी, उन दोनों ने मिलकर ये रिपोर्ट जो है पब्लिश करी थी। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अगर बात करें टेन कलेक्टिव एक्शन की, तो सबसे पहला हमारा broader financial transition needed to implement article two point two point one. फिर अगला हमारा assessing and building lesson learn. फिर अगला हमारा reporting on the collective progress transparency. फिर अगला हमारा improving and effectiveness of the private finance finance mobilise. देखिए इसमें समझाने जैसा कुछ है नहीं, अगर आप एक बार भी पढ़ोगे तो आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। इसीलिए मैं जल्दी जल्दी पढ़ रहा हूँ, जहाँ पे समझाने वाला होता है मैं समझा देता हूँ, ठीक है। इसमें आपको यही याद रखना है कि आप रिपोर्ट निकाली किसने, ठीक है, और ये जो है टेन कलेक्टिव एक्शन, ये आप पढ़ लो एक बार में आपको समझ आ जाएंगे। जैसे एग्जांपल क्लाइमेट फाइनेंस है, उसके जो हमारे जो क्लाइमेट फाइनेंस है उसको और ज़्यादा इंक्रीज या फिर स्केल अप करना पड़ेगा। फिर अगला हमारा एडेप्टेशन जो है हमारे फाइनेंस फॉर एडेप्टेशन, इनको और ज़्यादा इंक्रीज़ करना पड़ेगा। फिर हमारी जो प्रायोरिटाइजेशन है या फिर मान लो जो वल्नरेबल सेक्शन है उनको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा बेनिफिट पहुंचाने के लिए, या फिर जो वल्नरेबल कंट्रीज़ हैं उनको प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा। फिर अगला हमारा एड्रेसिंग बैरियर्स जैसे वो क्लाइमेट चेंज में या फिर क्लाइमेट फाइनेंस में आते हैं। फिर अगला हमारा स्ट्रेंथन the financial mechanism, जैसे एग्जांपल यूएनएफसीसी का पेरिस एग्रीमेंट का जो फाइनेंशियल मैकेनिज्म है इसको और ज़्यादा स्ट्रेंथन करना पड़ेगा। अगला जो हमारा टॉपिक है ये है एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट 2022, ठीक है। Adaptation, adaptation gap report too little to show the climate adaptation failure puts world at risk, ठीक है। तो याद रखना ये जो है टाइटल था इस रिपोर्ट का, जो ये अभी हाल ही में यूएन, यूएनईपी ने रिलीज़ करी। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है यहाँ पे याद रखने वाला कि एडेप्टेशन गैप रिपोर्ट निकालता कौन है। यूपीएससी ने बहुत बार ऐसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। बताइएगा कि ये रिपोर्ट कौन निकालता है, तो याद रखना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर बात करें इस जो रिपोर्ट आई थी इसकी की फाइंडिंग की, तो मोर देन आठ आउट ऑफ दस कंट्रीज, ठीक है, have at least one national adaptation planning instrument, ठीक है। तो याद रखना दस में से आठ ऐसी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने अपने यहाँ पे नेशनल एडेप्टेशन प्लान, प्लानिंग जो है हमारे इंस्ट्रूमेंट बना रखा है। More than one third of all one ninety parties to of, to the UNFCCC incorporated quantifiable and time bound adaptation target, ठीक है। तो याद रखना जो हमारी 198 कंट्रीज़ हैं उनमें से वन थर्ड ऐसी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने quantifiable time bound adaptation target रख रखे हैं। फिर अगला हमारा nearly 90% of the planning instrument analyse display consideration for the gender and historical disadvantages group, ठीक है। तो याद रखना ये स्पेशली 90% जो ऐसी प्लानिंग इंस्ट्रूमेंट होता है जो स्पेशली फिर जेंडर या फिर जो हमारे हिस्टोरिकली डिसएडवांटेज सेक्शन रहे उनको टैकल करने या फिर उनसे जो उनको जो इशूज़ होते हैं उनको डील करने के लिए बनाए जाते हैं। फिर अगला हमारा combined adaptation mitigation financial flow in 2020 fell at least 17 billion short of the 100 billion, ठीक है। तो याद रखना कि हमारी जो डेवलपिंग कंट्रीज थी उन्होंने प्लेज बनाई थी 100 बिलियन डॉलर की, बट अगर बात करें 2020 में तो ये सिर्फ और सिर्फ 17 बिलियन रहा, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कम रहा, ठीक है। अगर बात करें फाइनेंस की तो बहुत ज़्यादा कम रहा, और इसी के कारण, यही कारण है कि हमारे पे क्लाइमेट फाइनेंस से रिलेटेड इशू बना ही रहता है। फिर अगला हमारा एडेप्टेशन फाइनेंशियल गैप, ठीक है। अगर बात करें डेवलपिंग कंट्रीज़ लाइक पाँच टू दस times greater than current international adaptation financial flow. ठीक है, अगर बात करें general principle of good adaptation practices, तो सबसे पहला हमारा टैकलिंग इनइक्वालिटी, ठीक है, general inclusion of stakeholder, ठीक है, जैसे example local communities, indigenous people, women, other marginalise section. फिर अगला हमारा transparency, accountability, predictability and support of support. फिर अगला हमारा integration of the adaptation and national development priorities, ठीक है, तो याद रखना जैसे एग्जांपल हमारा एस डी जी गोल है, ठीक है। अगला हमारा flexible adaptation management to consider the feedback and learning, ठीक है, जो हमारे फीडबैक या फिर लर्निंग है, ठीक है, इससे और ज़्यादा एडेप्टेशन फ्लेक्सिबल होती है। फिर अगला हमारा investment in the local capabilities, जो हमारी लोकल कैपेबिलिटीज़ हैं उनमें और, और ज़्यादा हमको जो है इन्वेस्ट करना पड़ेगा ताकि जो लोकल लेवल पे जो आउटकम है ये हमको देखने मिल सके या फिर लोकल लेवल पे आउटकम निकल के आ सके। फिर अगला हमारा integration of local and traditional indigenous and scientific knowledge, ठीक है, तो हम जो हमारे जो इंडिजिनस नॉलेज या फिर साइंटिफिक नॉलेज है उसमें और ज़्यादा इन्वेस्ट करना पड़ेगा ताकि जो हमारे इंडिजिनस नॉलेज से सिस्टम से जो इनोवेटिव सोल्यूशन है वो निकल के आ सके। फिर अगला हमारा consideration of the future risk, ठीक है, जो हमको फ्यूचर रिस्क है इसको भी हमको कंसिडर करना पड़ेगा और उसी के हिसाब से हमको जो है एक्शन लेना पड़ेगा। अब बात कर लेते हैं इश्यूज़ क्या क्या आते हैं एडेप्टेशन एफर्ट में। देखिए सबसे पहला जो इशू आता है ये रहता है कि हम जो है ना बहुत ज़्यादा जो है चीज़ों पे फोकस करते हैं कि कैसे एडेप्टेशन क्लाइमेट फंड आना चाहिए, ये आना चाहिए, वो आना चाहिए, हम जो है आउटकम पे फोकस नहीं करते। कई बार होता क्या है कि कई बार ना हमको आउटकम पे फोकस करना पड़ता है, ठीक है, हम जो है चीज़ों को तो फोकस कर लेते हैं, ये करेंगे वो करेंगे, बट उससे आउटकम निकल भी रहा है नहीं निकल रहा है ये चीज़ हम जो है एनालाइज नहीं करते। तो हमको टारगेट ऐसे रखते हैं कि जो आउटकम ओरिएंटेड हो, ठीक है, ना कि सिर्फ जो है काम कर सकें, ठीक है, आउटकम निकल रहा है नहीं निकल रहा है ये चीज़ हमको बहुत ज़्यादा जो है मेजर फोकस करना पड़ेगा। अगला हमारा वाइडनिंग एडेप्टेशन गैप, ठीक है, accounting for inflation estimated annual adaptation cost need to be be in range with the 160 to 340 billion by the year of 2030। और अगर बात करें 2050 तक की तो ये 315 से लेके 565 होना चाहिए यूएस डॉलर, ठीक है, या फिर बिलियन यूएस डॉलर, ठीक है। अगर बात करें exclusion, exclusion of marginalise section, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारे यहाँ पे मार्जिनलाइज सेक्शन है ये इनका एक्सक्लूजन बहुत ज़्यादा होता है, जो कि एक मेजर इशूज़ है अडेप्टेशन। आप अडेप्टेशन पे फोकस तो कर रहे हो, ठीक है, जो हमारे वेमेन है या फिर लोकल कम्युनिटीज़ हैं या फिर जो हमारे एज लोग हैं, ठीक है, जो हमारे ओल्ड एज होते हैं, इन पे अगर मार्जिनलाइज सेक्शन पे आप फोकस नहीं कर रहे तो आप कितना भी फोकस कर लो आपके अडेप्टेशन टारगेट कभी भी फुलफिल हो ही नहीं पाएंगे। फिर अगर बात करें अगले जो हमारे मेजर जो हमारा इशू रहता है वो है माल अडेप्टेशन का। Refitting development activities such as adapt, adaptation action without specifically addressing the climate risk result the marginalized resi-, resilient benefit और the mal adaptation। तो कहने का मतलब ये है कि जो माल एडेप्टेशन है ये भी एक मेजर इशू रहता है हमारे एडेप्टेशन को अचीव करने के लिए या फिर एडेप्टेशन के जो हमने टारगेट्स रखे हैं उनको अचीव करने के लिए। फिर अगला हमारा हमारे यहाँ पर लॉन्ग टर्म प्लानिंग जो है वो नहीं होता एडेप्टेशन को लेके, जिसके कारण जो क्लाइमेट रिस्क है वो बना ही रहता है। फिर अगला हमारा जो हमारे एडेप्टेशन सक्सेस है उसकी जो डेफिनेशन है ये बहुत ज़्यादा नैरो है, ठीक है, हम जो है बहुत छोटी-छोटी चीज़ों को लेके प्राउड फील करते हैं कि हमने ये अचीव कर लिया, बट अगर हमारी जो डेफिनेशन देखें उनको हमको एनलार्ज करने की ज़रूरत है, ठीक है। जितने हमारे ज़्यादा बड़े टारगेट्स होंगे, मैंने बताया था ना, उतनी ही हमारी ज़्यादा एस्पायरेशन, बड़ी एस्पायरेशन होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि हमारी जो डेफिनेशन है उनको एनलार्ज करना पड़ेगा। फिर हमारे जो मैट्रिक्स हैं इन ये बहुत ज़्यादा इनएडुकेट हैं, ठीक है, हमको और ज़्यादा मैट्रिक्स इंक्लूड करने पड़ेंगे या फिर इनकलकेट करने पड़ेंगे, जिससे कारण जो हमारे जो मेजर्स हैं वो और ज़्यादा जो है कहते नहीं कि बहुत ज़्यादा जो है, आ, जो है हमारे डाइवर्स हों, ठीक है, और हम बहुत सारी चीज़ों को ईजिली अचीव कर पाएँ, ठीक है। अगला है हमारा अडेप्टेशन लिमिट, ठीक है, हमको जो है अडेप्टेशन लिमिट भी लगानी पड़ेगी कि भैया आप जो है इतनी ही वार्मिंग कर सकते हो, एक कंट्रीज़ को जो है लिमिट लगानी पड़ेगी कि भैया आप इतनी वार्मिंग कर सकते हो, इतना आपको अडेप्ट भी करना है, ठीक है, या फिर इतना आपको जो है कार्बन मतलब जो है अचीव भी करना है। तो कहने का मतलब ये है कि जितना हम जो है अडेप्टेशन लिमिट लगाएंगे कंट्रीज़ पे, तो उतना ही हम आगे बढ़ेंगे हमारे एनर्जी सेक्टर में, या फिर मैं बोलूँ स्पेशली अडेप्टेशन सेक्टर में। अगर बात करें यूएनईपी के बारे में तो 1972 में स्टैब्लिश हुआ था, ये एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, याद रखना। और इसका मेन काम यही है कि 2030 तक जो हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट स्ट्रैटेजी रखी है या फिर एजेंडा रखे हैं उनको अचीव करना, या फिर मोस्ट एनवायरनमेंट रिलेटेड जो इशूज़ हैं उनको टाइमली डील करना, ठीक है। और काम यही है ग्लोबल जो एनवायरमेंटल एजेंडा है, फॉर एग्जांपल सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है, या फिर जो हमारे एनवायरमेंटल डायमेंशन है उनको अचीव करना, ठीक है। अगर बात करें रिपोर्ट कौन कौन सी सबमिट करता है तो याद रखना ग्लोबल एनवायरनमेंट आउटलुक, ठीक है, triple emergency cooling emission and policy synthesis report, तो ये सारी की सारी रिपोर्ट जो है हमारा यूएनईपी पब्लिश करता है। अगर बात करें हेडक्वार्टर की तो केन्या नायरोबी में जो है इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात कर लेते हैं वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है क्लाइमेट एडेप्टेशन को लेके। सबसे पहला हमारा कि हमारा जो सिग्निफिकेंट एडेप्टेशन फाइनेंस है उसको जो हमको एसेलरेट करने की ज़रूरत है। अगला चीज़ जिस पर हमको फोकस करना है better labelling of financial support, ठीक है, जो फाइनेंशियल सपोर्ट है उसका लेबलिंग करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमको डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सा कंट्री कितना कॉन्ट्रीब्यूशन करेगा, ठीक है, ताकि जो फाइनेंशियल सपोर्ट जो कंस्ट्रेन आता है वो ना आए। फिर अगला हमारा quantify and adaptation effective and adequacy, ठीक है, कहने का मतलब ये है कि हमको ऐसा डेटा चाहिए हो जो क्वांटिफाइबल भी हो, ठीक है, कहने का मतलब ये है जिसको क्वांटिफाई किया जा सके। फिर अगला हमारा कि लॉन्ग टर्म विजिबिलिटी है, ठीक है, उस पर फोकस करना, या फिर लॉन्ग टर्म वायबिलिटी है उसको फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, ताकि जो हमारे डीप रूटेड इशूज़ हैं या फिर मैं बोलूँ वुलनरेबल इशूज़ हैं, ठीक है, जो या फिर वुलनरेबल सेक्शन है सोसाइटी के, उनके कंसर्न एड्रेस हो सके। फिर अगला हमारा taking adaptation and mitigating joint into account, ठीक है, कहने का मतलब ये है कि हमको एडेप्टेशन और जो मिटिगेशन है इनको दोनों को अमेलगामेट करना पड़ेगा, ठीक है, तभी हम जो है हमको इसका परफेक्ट बेनिफिट हमको देखने मिल सकता है, ठीक है। अगला हमारा urgent scaling up the mitigation and adaptation beyond the incremental changes, ठीक है, कहने का मतलब ये है कि हमको जो है इन दोनों पे फोकस करके इंक्रीमेंटल चेंजेस जो है करना पड़ेगा। अगर मान लीजिए आप सिर्फ इनिशिएटिव लेते जा रहे हो, लेते जा रहे हो, चलाए जा रहे हो, बट आपको इंक्रीमेंटल चेंजेस देखने नहीं मिल रहा, तो उन एफर्ट का कोई भी फ़ायदा नहीं होगा।
ठीक है। अगला हमारा principle for locally led adaptation, जिसको एल एल ए बोलते हैं, ठीक है, याद रखना। Global Commission on Adaptation Development set at principle of to strengthen lily adapt locally led adaptation, जिसको एल एल ए बोलते हैं, ठीक है। 20 leaders of 22 and other convening countries including India in 2018 mandated to accelerate adaptation, ठीक है। तो याद रखना 2018 में ये इनिशिएटिव चलाया गया था जिसमें इंडिया भी इसमें शामिल है, ठीक है। और टोटल ये जो है 22 कंट्रीज जो है इसमें मिलके ये चलाया था, ठीक है। और याद रखना ये जो एडेप्टेशन एल एल ए है ये नीदरलैंड द्वारा स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखना। अगस्त 2022 over 100 organisation have endorse this principle, और याद रखना 100 ऑर्गेनाइजेशन से ज़्यादा इन प्रिंसिपल को इंडोर किया है। अगर बात करें एल एल ए की नीड क्या है, तो सबसे पहले हमारा local community at our front line, ठीक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसमें जो लोकल कम्युनिटीज़ है उनको फ्रंट लाइन में रखा जाता है, ठीक है। बैलेंस ऑफ पावर रहता है, ठीक है, जिसमें लोकल कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, उनकी वॉइस जो है सुनी जाती है। फिर अगला हमारा inequitable distribution of funding for adaptation, less than one ten percent of the global climate funds in financing was, uh, indicated to the local level between 2006 से लेकर 2016, ठीक है। अगर बात करें आठ principle for the locally led principle या फिर एल एल ए बोलते हैं, इसका पहला जो प्रिंसिपल है developing decision making at the lowest appropriate level. फिर अगला हमारा addressing the structural inequality faced by women, youth, children. फिर अगला हमारा providing potential and predictable funding on the that can be assess more easily, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि प्रेडिक्टेबल फंडिंग पे हमको फोकस करना पड़ेगा, जिसके कारण जो हम जो है फंडिंग वगैरह जो है बहुत ज़्यादा ईजिली एसेस कर सकें। फिर अगला हमारे investing in local, local capabilities to leave institutional legacy. फिर अगला हमारा including building robust and understanding climate risk and uncertainty, flexible program and learning. फिर अगला हमारा ensuring transparency, accountability, collaborative action and instrument, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो है मेजर हमारे एल एल पी के एक्शन है, ठीक है, या फिर एट प्रिंसिपल है जिसको फोकस किया जाता है, ठीक है। I hope this point is clear.